हरी ओम तत्षत श्रीमते राम चंद्राय नमा ओम नमपरमहंसा स्वाजित चरण कमल चिन्मकरंदाय भक्त जनमानस निवासाय स्री राम चंद्राय बागी शायस्य बदने लक्ष्मीर यस्य चवक्षसी यस्यास्ते रजय सम्वित तम्रशिंग महंभजे विश्वसरग विशरगा धिनव लक्षन लक्षितं स्री कृष्नाख्यं परमधाम जगद्धाम नमामितत प्रहलाद नारद पराशर पुंदरीक व्यासांबरीस सुकसवनक भीष्मधाल भ्यान रुक्मांगदार जुनबसिस्थ विभीषनादीन पुल्यानिवान परमभागवतान नमामित वांचा तल्पतरुभ्यस्य कृपासिंदुभ्य एवचा पतितानाम पावने भ्यो वैष्नवे भ्यो नमो नमाम सीतानाथ समारंभाम स्रीरामानन्दार्यमध्यमाम अस्मदाचार्यपरयंताम बंदे गुरुपरंपराम नमो गोभ्या स्रीमती भ्याह सौरभे इभ्य एवचा नमो ब्रह्म सुताभ्यस्य पवित्राभ्यो नमो नमा राधाम क्रिष्न स्वरूपाम बै क्रिष्नम राधा स्वरूपिनम कलात्मानम निकुञ्यस्थं गुरुरूपम सदावजे नीला चल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्याम जगन्नाथाय ते नमहा कल्यानानाम निधानम कलिमलमतनम पावनम पावनानाम पाथेयम यन्मुक्षो सपदिपरपदप्राप्ते प्रस्थितस्य विश्राम अस्थानमेकं कविवरवचसाम जीवनम सज्यनानाम बीजम धरमद्रुमस्य प्रभवत भवताम भूते रामनाम भप्त भप्ति भगवंत गुरुचतुर नाम बपुएक इनके पद बंदन किये नाशें विध्न अनेक बंदव गुरुपद कन्य कृपासिंधुनर रूपहरी महा मोहतम पुण्य जासुबचन रभिकर निकर बंदव तुलसी के चरण जिनकीन हो जगकाज कली समुद्र बूढत लख्यो प्रगट्यो सप्त जहाज श्री राम ये राम ये जे राम सिता राम ये सिता राम राधेश्याम ये राधेश्याम ये राधेश्याम जाने की बल्लभ सीता राम कमला बिमला मिथिला धाम अवद सरयू सिता राम जे जे श्यामा जे जे श्याम जे जे श्री ब्रन्दावन दाम जे जगनात जे बलदेव जे शुभद्रा जे निला चलधाम जे शुभद्रा जे इना जे राम स्री राम जे राम जे जे राम स्री राम जे राम स्री राम जे जे राम सीता राम ये सीता राम राधेश्याम ये राधेश्याम राधेश्याम ये राधेश्याम स्री राम ये राम ये राम स्री राम ये राम ये राम स्री राम ये राम ये राम सीता राम जै सीता राम राधे श्याम जै राधे श्याम Śrī राम जै राम जै जै राम श्री राम जे राम जे जे राम श्री सिता राम चंद्र भगवान की जे स्री वन्सीवत भभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभभ स्री गिरिराज महराज की जै, स्री गवु माता की जै, अखिल गोवन्ष की जै, स्री सूर्श्याम गोधाम की जै, स्री जड़कोर गोधाम की जै, स्री पत्मेडा गोधाम की जै, स्री चोराशी कोश ब्रिजमंडल धाम की जै, स्व संतन की जै, स्व भक्तन की जै, स्व विप्रन की जै, समस्त ब्रजवासीन की जै, स्री सद्गुरु देव भगवान की जै, स्री हनुमान जी महराज की जै, स्री गोपी स्वर महादेव की जै, स्री अनपूर्णा माता की जै, स्री चोराशी कोश ब्रिजमंडल धाम की जै, सपरिकर स्री जगनात महाप्रभू की जै, स्री निला चल धाम की जै, जै जै स्री राधे, जै जै स्री सीताराम हर हर महादेव। हरिश्षरणम भक्त वांचा कल्पतरू भक्त वत्सल शरणागत वत्सल दीन बंधु दयासिंधु क्रपासिंधु भगवान श्री हरी की महिती क्रपा करुणा से, श्री धाम ब्रंदावन में, श्री यमना पुलिन, वन्सीवट, ज्यान गुदरी, गोपीश्वर महादेव की सन्निधी में स्थित, श्री मलूप पीठ के इस पवित्र, पंडिश्री जगनात प्रसाद भक्त माली सत्संग भवन में, श्री ठाकुर्जी की चरण सन्निधी में, पूज्य संतों की महत पुरुषों की मंगलमई उपस्तिती में, पूज्य संकिर्तन समराट स्री प्रेम भिक्षुजी महाराज के पचास में स्वर्नस्मर्ती तिरो भाव महोत सव के उपलक्ष में, हम आप सब को गोश्वामी श्री तुलसी दासी महाराज के मूर्धन्य ग्रंथ, सिद्धान्त ग्रंथ, श्री विने पत्रिका के माध्यम से सत्संग लाव प्राप्त हो रहा है, कुछ अपरी हार्य कारणों से मध्य में तीन दिन विश्राम हुआ है, चार दिन, अच्छा, ये बात है, हम एक दिन वो वहाँ पहुंचने वाला गिन लिया, इसलिए चार दिन हो गया, चार दिन हो गया, चलो, सनकादिक भगवान समझ लो, तो मध्य में चार दिन विराम हुआ, और लगवग एक महिना से एकाद दिन उपर सत्संग हो चुका था बीच में, चार दिन का विराम हुआ, आज चौथा दिन है कि पांच माँ, आज पांच माँ, तो चार दिन हुआ, पांच में की तो हाजरी हुई रही है, तो हम लोग अब सत्संग आरंभ करते हैं, आज बड़ी प्रसन्यता है, कि पूज्य महराजी कृपा करके पधारे हैं, अब हम किस नाम से आपको संभोधित करें, हैं, परम पूज्य स्री बलरामदासी महराजी, कृपा करके पधारे हैं, उनको हम दंडवत प्रणाम निवेदन करते हैं, बड़े अच्छे महात्मा हैं, क्यों न हो, परम वीतराग, ज्यान वैराज्य और भक्ती की साक्षात प्रतिमूर्ती, त्याग और तप की साक्षात प्रतिमूर्ती, स्रधे स्री स्वामी जी की सन्यधी जिनें प्राप्त भई हो, वे लोपोत्तर क्यों न होंगे अवश्य ही होंगे ऐसे स्रद्धे परम स्रद्धे स्वामी स्री राम सुगदासी महराज का दीर्ग काल तक जिन्होंने सत्संग प्राप्त किया ऐसे स्वामी स्री बलराम दासी महराज कृपा करके पधारे हैं हमें बड़ी प्रसनता हो रही है आपका दर्शन करके हम आपको साधर बंदन करते हैं विराजमान सभी पूज्य संतों को साधर प्रणाम करते हैं पद संख्या पचीसमें पद में हर्मान जी को चंद्रमा कह करके उनका बंदन किया और चब्वीसमें पद में भगवान सूर्य से उपमित करके उनका बंदन किया अब सताइसमें पद में गोस्वामी तुलसीदासी महराज स्री हनमान जी का मंगल में समरन कर रहे हैं दास पहले नवेदन कर चुका है कि बारह पदों में हनमान जी की बंदना गोस्वामी जी ने किया है मानो हनमान जी के द्वादस नामों को नमस्कार किया हनुमा नंजने सूनुर वायु पुत्रो महवलाह रामेश्ट अफालगुन सगह पिंगाक्षो मितविक्रमाह उदधिक्रमनस्चेवव सीता शोक विनासना लक्षमनप प्राण दाताचव दशक गरीवस सिदर पहा ये बारह नाम हनमान जी के प्रधान हैं बारह स्वरू प्रधान हैं और गोस्वामी तुलसी दासी ने काशी में द्वादस हनमान जी को अपने हाथ से प्रतिष्टित किया संकट मुचन हनमान जी के सहित ग्यारा हनमान जी और काशी काशी में गोस्वामी जी ने द्वादस हनमान जी की प्रतिष्टा की तो मानो प्रत्येक हन्वान जी को आपने एक-एक पद के माध्यम से प्रणाम किया तो हम लोग पहले पद का स्मर्ण करते हैं जयति मंगलागार संसार भारापहर बानराकार विग्रह पुरारी रामरोशानलज्वालमालामिषध्ध्वान्तचर सलभसंगारकारी जयति मरुदण्यना मोद मंदिर नतक्ग्रीव सुग्रीव दुखईक बंधो यातु भानोध्धत कृद्ध कालाग्निहर सिद्ध सुरसज्यनानंद सिंधो जयति रुद्रा ग्रणी विश्वबंध्या ग्रणी विश्व विख्यात भट चक्र वर्ती साम गाता ग्रणी काम जेता ग्रणी राम हित राम भक्ता नुवर्ती जयति संग्राम जय राम संदेशहर कौशला कुशल कल्यान भाशी राम बिरहारक संतप्त भरतादि नर नारी सीतल करण कल्प शाकी जयति सिंगासना सीन सीता रमन निरखि निरभर हरसंद्रत्यकारी राम संभ्राज सोभा सहित सरवदा तुलसी मानस राम पुर्विहारी सरलार्थ है कहे हनवान जी महराज आपकी जय हो प्रत्यक पद के आरम में जयति शब्द का प्रियोग है आपकी जय हो आप मंगल के आगार है आगार शब्द का रतोता घर नवह जी ने कहा है मंगल आदि बिचारी रह वस्तुन और अनूप हरी जन को यस गामते हरी जन मंगल रूप हरी जन मंगल रूप हैं प्रणपति राम शकल सिद्धिपति जान की दासनपति हनुमान संसार में जितने भी दास हैं उन सब के स्वामी श्री हनुमान जी है वैसे समस्थ आस्टिक संप्रदायों में श्री हनुमान जी की पूजा होती है किन्तु बैश्रमों के चतु संप्रदायों में तो अखाडे के प्रधान देवता के रूप में हनुमान जी ही है आप लोगों ने देखा होगा कोई विशेष उत्सव महत्सव सोभा यात्रा होती है जरा बंडारा होता है तो निसान पधारते हैं उचे उचे हाथ में ले करके वो निशान क्या है वो ध्वजा है और उस ध्वजा में श्री हनुमान जी प्रतिस्टित होते हैं उन्ही को निशान कहा जाता है तो चाहे रामानन्दी हो श्यामानन्दी हो किसी संप्रदाय के हो सबकी ध्वजा में हनुमान जी विराजमान है और अखाडे के इष्ट देवतातों हनुमान जी तो इसलिए दासन पति हनुमान जो जब दास ही मंगल स्वरूप हैं तो दासों में स्रेश्च दासों के स्वामी श्री हनुमान जी वे तो मंगलागार हैं ही दूसरा भाव ये है कि भगवान स्वयं मंगल स्वरूप हैं मंगलम भगवान विष्णुर, मंगलम गरुडद्वजह, मंगलम पुंडरी काक्षो, मंगलायतनो हरि हि मंगलम कौशलेंद्राय महने गुणाप्धे, चक्रवर्तितनु जाय सार्भ भवुमाय मंगलम मंगल भवन अ मंगल हारी, उमा सहत जहीजपत कुरारी मंगल भवन अमंगल हारी द्रवव सुदसर्थ अजिर विहारी ऐसे परम मंगल में जो भगवान श्री राम है वे निरंतर श्री हन्वान जी के हिरदय कुझ्य में विरास्ते हैं उनके हिरदय सिंगासन पर विरास्ते हैं प्रणवाउं पवन कुमार खलवन पावक ज्यान घन जासु हुरदय आगार बसही राम सरचाप धर सरचाप धर के दो भाव हैं एक तो है धनस्वान धान करके राम जी आपके हुरदय में भी रास्ते हैं स्पश्ट अर्थ है दूसरा अर्थ है कि स्रवत्र रहुनाजी धनस्वान लेकर खड़े रहते हैं बैठते नहीं है पर यहां धनस्वान की प्रत्यंचा उतार देते हैं तरकस को भी रख देते हैं आराम से धनुस्वान को पदरा कर हन्मान जी के हरदय में बैठे रहते हैं। सरकार को बिलकुल भी कर्ष्ट नहीं उठाना पड़ता है। क्यों? राम जी धनुस्वान लेकर खड़े क्यों रहते हैं। इसलिए खड़े रहते हैं कि मानलो हम लेटे होंगे, अथवा बैठे होंगे और भक्त आर्त होकर हमें पुकारेगा, तो सावधान होकर खड़े होकर भागने में बिलंब हो जाएगा। इसलिए सरकार खड़े रहते हैं, कोई बुलावे तो सही हम दोड़ें। हनवान जी ने का सरकार आप भागदौर तो खूब करते हैं, लेकिन हमारे हर्दय में तो आपको धनुस्बान तरकस सब नीचे पधरा करके, आपको खड़े नहीं रहना है, आपको तो बैठना है। भगवान बोले कि जब भक्तों पे भीर पड़ेगी, बोले कि संकट पड़ेगा, और भक्त बुलाएंगे तब हमको फिर और समस्या होगी, खड़े होना पड़ेगा, धनुस को जुका कर प्रत्चिंचा चड़ानी पड़ेगी, तरकस समालना पड़ेगा फिर दोड़ना पड़ेगा तो भ्यक्त रक्षन की प्रतिग्या हमारी बाद ही तो हो जाएगी इसलिए ऐसी ही ऐसा आग्रह न करो ऐसी इक्षा न करो हनमान जी बोले नहीं महराज आपको तो जैसे हम प्रार्तना कर रहे हैं वैसे ही आपको निश्चिन्त होके बैठना है क्यों क्योंकि आप भाग जाएं हर दैसे छनार्ध के लिए आपका स्वरूप हमारे अंतक करण रूपी सिंगासन से तुरुहित हो जाए हम यह सहिन नहीं कर सकते रही भक्तों के ऊपर संकट की बात तो यह दीन हीन दास आपका है ना आपको जो भी पुकारेगा आपको कश्ट नहीं उठाना पड़ेगा यह दास पहले ही आपके दास के संकट को दूर कर देगा बो श्री संकट मुचन हनुमान जी महराज की इसलिए मंगलागार क का दूसरा आर्थ है मंगल मैं मंगल स्वरूप मंगल निधान श्री रगुनाज जी जिनके हरदय को अपना आगार निवासस्थान बनाकर विराजते हैं ऐसे हनुमान जी मंगल मने राम जी आगार मने उनका घर राम जी का वास्थविक निवासस्री हनुमान जी का हरदय है क्यों निवास है इसलिए निवास है कि हनुमान जी परम सिद्ध कोटी के भक्ते है विशई साधक सिद्ध सयाने ये जो कोटियां भक्तों में कही गई हैं उनमें हनुमान जी सिद्ध कोटी के भक्ते है सिद्ध भक्त किसको कहते हैं जो परम निश्काम हो उस सिद्ध भक्त प्रहलाजी को सिद्ध भक्त कहा जाता है क्योंकि प्रहलाजी ने पूरे प्रहलाजी के चरित्र को उठा कर देख लो प्रहलाजी ने कहीं भी रक्षमाम पाहिमाम त्राहिमाम नहीं कहा बिकट से बिकट परस्थिती में भगवान की लीला का ही दर्सन करते रहे भगवान की कृपा का ही अनुभव करते रहे और कोई कामना प्रहला जी ने भगवान से नहीं की कामना तो नहीं ही की कामना तो नहीं ही की भगवान के बारवार कहने पर के बरदान मागो बरदान मागो बरदान मागो प्रहला जी ने एक ही बात कही प्रहला जी बोले आपको जादा ही ललक लग रही है बरदान देने की तो आप ऐसी कृपा करो कि कामानाम हृद्यसन लोहा भवतस्तु ब्रणे वरम हे भगवन मैं आप से यही बरदान मागता हूँ हर्दी कामानाम असन्नो हा हमारे हर्दय में कामनाओं का बीज ही अंकुरित नहो यह बरदान क्यों मागा यह बरदान इसलिए मागा कि प्रहलाजी विचार करने लगे कि मेरे भीतर कामनाएं तो हैं पर मेरी अन्भूती में नहीं आ रही है क्योंकि सर्वता मेरा चित कामना सुने होता तो भगवान को यह कहने का साहसे ही नहीं होता कि तुम मांग लो इसका मतलब कामनाएं तो भीतर हैं पर वे प्रसुप्त पड़ी हुई हैं अंकुरित नहीं हुई हैं, बीज रूप में कामनाय पढ़ी हैं, ये भगवन जहाँ पढ़ी हैं, वहीं पढ़ी रह जाएं, उनमें अंकुरन नहों ऐसे सिध्धकोटी के भक्त स्री प्रहलाज जी हैं ऐसे ही परम सिद्धकोटि के भक्त श्री हनुमान जी महराज है हनुमान जी महराज के संपुर्ण चरित्र में उन्होंने रगुना जी से कभी कुछ मागा नहीं सेवा के बदले तो नहीं ही मागा बार बार भगवान के कहने पर भी श्री हनुमान जी ने वर्दान नहीं मागा इसलिए हनमान जी का हरदय रगुना जी का निज निवास अस्थान है क्योंकि जिन को कवहुन चाहिये कचु तुमसन सहज सने बसहु निरंतर तास उर सोरा उर निज गेह अब हम कहीं कुछ दिन के लिए चले जाते हैं आवशक होने पर जाते हैं पर वहां रहते तो नहीं है रहते तो ज़्यादा तर यहीं है क्योंकि यह निज निवास अस्थान है मान लो ज़्यादा भी बाहर रहें तो भी कोई पूछ है क्या आप अपना पता दिखाईए तो हम यह नहीं कहेंगे कि बंबई में अमुक महले में कोयमबटूर में अमुक महले में दिल्ली में अमुक महले में हम रहते हैं क्या कहेंगे श्री ब्रंदावन मलुक पूछ में निवास करते हैं यहीं तो कहेंगे भगवान का इस्थाई पता है हनुमान जी का हरदय ऐसे मंगलागार स्री हनुमान जी महराज और कैसे हैं संसार भारा पहर संसार के भार को हरन करने वाले हैं अब हरन करने वाले हैं दो प्रकार से एक तो साक्षात रुद्र हैं प्रलेयंकर शिव है इसलिए महा प्रलेकाल में इस संपुर्ण ब्रह्मांड को आयो गोलक के समान दग्ध कर देते हैं आयो गोलक समझते हैं नहीं लोहे का गोला हो और उसको धदकती हुई आग में डाल दिया जाए और फिर बाहर निकाला जाए तो कैसा लगेगा वो काला लोहे का गोला नहीं दिखाई पड़ेगा वो अगनी का ही गोला दिखाई पड़ेगा ऐसे ही भगवान शिव जब इस ब्रह्मांड को जलाते हैं तो वो दग्ध आयो गोलक के जैसा दिखाई पड़ता है जलते हुए लोहे के पिंड के जैसा दिखाई पड़ता है तो इस रूप में महाप्रले करते हैं आप तो संसार भारा पहर दूसरा आप जीवों को ज्यान भक्ती वैराग्य का उपदेश करते हैं अग्रे बाचयति प्रभण्यन सुते तत्वं मुनेंद्रई परम व्याख्यातं भरतादि परिवर्तं रामं भजे श्यामलं हनमान जी का एक स्वरूप उपदेश्टा स्वरूप भी है आचारे स्वरूप है गुरू स्वरूप है न हनमान जी गुरू जी का काम क्या है जीव और ब्रह्म के बीच की मध्यस्थता करना ये गुरुजी का काम है भगवान को राजी करना कि प्रभो आपका ही अंस है कुछ माया की छोट सपेट खाकर घायल हुआ था अब आप इसको अपना लीजिए क्योंकि आपने छाती ठोक ठोक के कहा है ममई वांसो जीव लोके जीव भूत सनातना मनश श्ष्टान इंद्रियानी प्रकृतिस्थानी कर्शती एव कार अन्य की व्यावरत्ती के लिए मेरा ही अंस है दूसरे कांस नहीं है आप कांस है तो आपको छोड़के जाएगा कहाँ आप इसे अपनाईए नारायन दया सिंधो वातसल्य गुनसागर एनम रक्ष जगन्नाथ बहुजन्मा पराधिनम अनेक जन्मों का पराधि है एनाथ इसकी रक्षा कीजिए तो भगवान के गुणों को भगवान को सुना करके शरनागत वतसलता आदी आदी गुणों को सुना करके सरकार को राजी करते हैं के इसको तो सर्णमें लेना ही पड़ेगा नाथ सैल पर कपिपति रही सो सुगरीव दास तब आई भोगी, विशयी, भयाकुल को भी दास बना देते हैं हनमा जी जूट नहीं बोलते हैं, वो जानते हैं जीव मात्र स्री रगुना जी का नित्य दास है इस दृष्टी से सुग्रीव जीव तो है और जीव है तो भगवान का दास है तो इसमें जूट क्या है यही बात सच्ची है, सो सुग्रीव दास तब आई वही सुदर गृवा बाला है जो आपका दास है सो सुग्रीव, सुशोवना गृवा एस सुदर है गृवा जिसकी सुदर गला किसका जिसके गले में तुलसी है उसका गला सुन्दर है और जिसका गला ऐसी नंगा है तुलसी जी विराजमाने ही नहीं कंट में ये कंट लगन तुलसी नलिनाक्ष माला ये वई ललाट पटले लसदूर्धपुंड़ा ये बाव मूल परिसिनित संक चक्राह ते वैश्नवाह भुवनमासु पवित्रयन्थी जिसके गले में कंटी नहीं है जिसका गला नंगा है वो तो बस्तुता नंगा ही है संदर गृवावाला वही है जो आपका दास है अथवा जो आपका दास होता वही संदर गृवावाला होता है क्योंकि आपके दास अपने कंठ में निरंतर कंठी धारन करते हैं यग्यो पवीत वद्धारिया कंठे तुलसी मालिका शनारधम तद्वी नोपी विश्णु द्रोही भवेन नरहा आधे क्षण के लिए तुलसी गले में न रह जाए तो भगवत द्रोही के तुल्य हो जाता है हमें बड़ी प्रसनता होती हमारे गवडिय वैश्णु इतनी तुलसी पहनते हैं क्या कहना तीन लर्की पांच लर्की ओ इतनी माला तुलसी की तुलसी ही स्रंगार है श्री बिनोद बाबाजी के पास एक महात्मा रहते हैं इतनी तुलसी पहनते हैं इतनी सुन्दर सुन्दर तुलसी क्या कहना तुलसी से कंठ की शोगा है श्रीमन महाप्रुहुजी के परिकर श्री मधु पंडित श्री मधु गोस्वामी जी जिन्होंने श्री गोपी नाजी को प्रगट किया वे तो तुलसी का ही वस्तरधारन करते थे उनके तुलसी का जबला आज भी जैपुर में गोपी नाजी के मंदर में विराजमान है तुलसी की टोपी और तुलसी का नाभी परियंत वस्तर तुलसी का बड़ा सुंदर है देखने योग यह महाराज उसको वो अपने श्रियंग पर धारन करते थे तुलसी की बड़ी भारी महिमान तो हनुमान जी वस्तुताहा जीव को दास बनाते हैं और उस जीव को भगवत शरनागत बनाके तुलसी पधरा करके उसे सुग्रीव बना देते हैं सुंदर ग्रीवा बना देते हैं तो गुरु जी का काम है इधर राम जी को राजी किया इधर सुग्रीव को राजी किया और पावक साकी देएकर जोरी प्रीति द्रड़ाए अगने की साक्षी में प्रेम के प्रेम संबंध को जोड दिया और इसी को ब्रह्म संबन्द कहते हैं, इसी को दिक्षा कहते हैं, इसी को शरणागती कहते हैं पर यहां एक विसेश बात है, ध्यान देने की बात है कि हनमान जी जैसे समर्थ गुरू सुग्रीव को मिले हैं आईसे समर्थ गुरु के चेला को एक माला भी नहीं फेरना पड़ा गुरु जी राम जी को लेके आगए लिये दो जन पीट चड़ाई दीक्षा तो पीछे भगवत प्राप्ती पहले ऐसे समर्थ गुरु और ऐसे समर्थ गुरु का चेला होकर भी राम जी को कहना पड़ा सुग्री बहु सुधि मोरे विसारी पावा राज को सपुरनारी इतना प्रमाद कैसे हो गया ऐसे गुरु के होते हुए भी प्रश्न है कि नहीं भगवत प्राप्ति के बाद बिकार क्यों रहे इस्त्री के प्रती, राज्य के प्रती, भोगों के प्रती, महत्तु बुद्धी क्यों रही आई लोभादी, कामादी, विकार, सरवथा, नश्ट क्यों नहीं हुए और नहीं हुए तो भगवत प्राप्ति की महिमा क्या हुई यह प्रश्न किया जा सकता है आप कहेंगे भगवान की प्राप्ति से क्या लाव कहां सुग्रिव के विकार कहां अस्तु हुए देखो बड़ी बारीक बात है बड़ी इमानदारी की बात है साक्षाथ भगवान मिल जाएं पर गुरुतत्य के प्रती जैसी महत्म बुद्धी होनी चाहिए इसी महत्म बुद्धी दिश्ष के चित में नहीं है तो भगवत साक्षाथकार के बाद भी वह निर्विकार नहीं हो पाएगा गुरु कृपा से ही निर्विकार हो पाएगा इसलिए गोश्वामी जी ने कहा श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधारी बर्णू रघुवर बिमल यश जोदा यक फल चार गुरुतत्व के प्रती महत्म बुद्धी ना होने के कारण ये सब भोगना पड़ रहा है। इसलिए मोते अधिक गुरु ही जी जानी भगवान भागवाजी में तो यही बोलते हैं आचारियमाम भी जानी आता है और गोश्वामी जी एक कदम आगे हैं मोते अधिक मेरे समान नहीं मुझसे अधिक मानो तो हनुमान जी जीव को भगवत तत्व का सरणागती का उपदेश करके उसके संसार भार का अपहरण कर लेते हैं बिभीषण जी परम साधन संपन्य है उत्मोत्तम कोटी के साधक हैं लंका जैसे स्थान में रहकर भी उनके साधन में बिक्षेप नहीं है क्षणार भी साधन से वंचित नहीं है शिद्द कोटी के साधक हैं भीविषण जी महाराज लेकिन उनको भी प्राप्ती तब तक नहीं होती है जब तक Shri Hanumanaji उन्हें अंगी कार नहीं कर लेते हैं Hanumanji ने उनको उर्दे से लगा लिया अपना मान लिया तो रघुना जी की प्राप्ती कितने जल्दी हुई कितने साल लगे राम जी मिलने में वर्स लगे नहीं लगे Hanuman जी लंका जला के गए हैं आपात काली ने बैठक आयुजित की गई उसका बिशय यही था कि वो सब आ गए हैं समुद्र के किनारे तक अब हमें क्या करना चाहिए इसमें बहुत समय तो नहीं लगा दस बारा दिन का समय भी नहीं लगीद वितीत हो पाया होगा और दस बारा दिन का भी समय वितीत नहीं हो पाया और रावन बद की तयारी हो गई ऐसे स्रीहनवान जी महाराज संसार भारा पहर तो यदी साधन में तो पहले भी कमी नहीं थी पर साधन हली भूत तब हुआ जब समर्थ सद्गुरु श्रीहनवान जी का अनुग्रह हो गया इसलिए संसार भारा पहर हनमान जी गुरु स्वरूप हैं आचारे स्वरूप हैं इसलिए वे जीव को भगवत श्रणागती प्रदान करके ज्यानभक्ति वैराग्य का उपदेश करके कृपा करके स्रीहनवान जी महराज उसके संसार भार का अपहरन कर लेते हैं स्री तुलसीदासी महराज कहते हैं इनका देखने में आकार बानर के जैसा है पर ये बानराकार विग्रह पुरारी ये बानराकार स्वरूप में साक्षात भगवान शिवही है रुद्र देह तज नेह वस बानरभे हनुमान ऐसे आप हैं और हे भगवन राम रोशा नलज्ज्वाल माला मिसद्ध्वान तचर सलव संहार कारी उल्लंगे शिंदो सलिलम सलीलम यह शोक बन्हिम जनकात मजाया आदाय तेनई वददाह लंकाम नमामितम प्रांजली रांजनेयम उल्लंग है सिंदो हो उल्लंग है समुद्र का उल्लंगन करके कैसे लांगा समुद्र बारा सो किलूमीटर की चलांग लगाई अनमाम जी ने कैसे लगाई सलीलम उसमें प्रयास नहीं कर लीला पूर्वक जैसे बचे खेल खेल में इधर से फुदक के उधर चले जाते हैं आन मजी फुदक गए वाँ योक्त पन्यं उल्लंग है सिंधोग सलीलम सलीलम अल की उल्लंग व्लंग है सिंदोग सलीलम सलीलम यशोग बन्यं जनकात्म जाया लंका में आग लगाई आग कहां से हैं इनमान जी पह तै हुले ज्ञानकी ची शोखूरूपी अगनी उसको लिया और उस अगनी से लंका को जा आदाय तेनेव लंकाम तदा स्री जानकी जी की शोक रूपी अगनी को उनसे लिया और उसी आग से लंका जलाई इसका अर्थ क्या हुआ इसका अर्थ ये हुआ कि जो अगनी देवता हैं उनमें तो लंका जलाने की हिम्मत ही नहीं थी क्योंकि हन्मन नाटक के अनुसार रावन ने अगनी को पाचक के रूप में रसुया के रूप में न्युक्त कर रखा थे अगनी हा महराज रसुय बनाओ लंका में रावन के रसुया थे अगनी देवता उनकी हिम्मत कहां थी लंका जलाने की ये प्राकृत अगनी ने लंका नहीं जलाया जानकी जी की शोक रूपी अगनी को लेकर के अनुसार ने लंका जलाया प्राकृत अगनी लोहा लकडी जला सकती है पर सौने की पूरी लंका को पिहला कर बहाना बड़ा कठिन काम है पर जानकी जी की शोक रूपी अगनी ने लंका को स्वर्णमई लंका को जला दिया आदाय तेने वददाह लंकाम नमामितम प्राण्जलिही हाद जोड़ कर उन हनमान जी को आन्यनेयम अन्यनी नंदन स्री हन्वान जी को हम प्रणाम करते हैं यही भाव यहां दे रहे हैं वहां जानकी जी का शोक रूपी अनल है यहां राम जी का रोश रूपी अनल है राम जी का रोश अनल क्या है राम जी ने दंडकारण में हड़ियों का पहाड देखा तो राम जी ने पूझा कि ये क्या है सफेज सफेद पहाड अरे बोले महात्माओं की हड़ियां है इतनी हड़ियां कहां से आई बोले निश्चर निकर सकल मुनी खाए निश्चर निकर निश्चरों के राक्षसों के समूह ने महात्माओं को खाखा करके ये धेर लगाया है आप लोग हसी में मत ले जाना सही बात सुना रहा हूं आपको हमारे पूज गुर्देव उसरी पहाड़ी बाबा महराज खाक्षोक वाले महराजी सुनाते थे अब तो जमाना बदल गया महराजी कहते जिस समय हम अरुना चल प्रदेश में नागा लेंड की तरफ जहां परुसुराम कुंड है तो ले परुसुराम कुंड की यात्रा बहुत खतरनाक थी उस जमाने में इतनी खतरनाक थी आज भी खतरनाक है हम लोग तो हो गया है परुसुराम कुंड है वहाँ आज भी जंगलों में नर्भक्षी लोग रहते हैं नर्भक्षी नर्मान्स भक्षी और कहीं महात्मा मिल जाएं तो उनका हर्दय बड़ा प्रसन्य हो जाता है महाराजी की सुनाई हुई बात सुना रहे हैं वो मानते हैं कि किसी महात्मा को खा लिया जाए तो हमारे जीवन के सारे पापनश्ट हो जाएंगे क्योंकि महात्मा तो सबतीर्थों में घूमते हैं वे बड़े पवित्र होते हैं फलाहारी होते हैं तो उनको खाने से हमारे पापनश्ट हो जाएंगे वो हमारों को सबतीर्थों का पुन्य मिल जाएगा हम तो धन्य हो जाएंगे ऐसी मानेता वाले भी लोग हैं तो महराजी कहते थे किलहडी फरसा उन पर धार धर के त्यागी तपस्वी लोग चलते थे आठ दसका जुंड और कहीं रास्ते से भटक न जाएं इसका बड़ा प्रयास अगनी जला के रखते थे नहीं तो मुलो मार के खा जाएं एक महात्मा के साथ घटी हुई सत्य घटना ये घटना लगवग असी नब्वे वर्स पुरानी हो सकती है महराजी के मुखारविंद से सुनी हुई घटना उदर की आत्रा में एक महात्मा थे जमात से छूट गए बटक गए तो एक भेड़ चराने वाला मिला ओ बिशाल काय था महराजी को सामाने मनुश्य के जैसा सुरूप नहीं था उसका उसने इनको पकड़ लिया बासा समझ में नहीं आवे क्या बासा बोल ला था ले गया एक गुफा में इतनी बड़ी गुफा थी कि उसमें उसकी सब भेड़ें आ गई और दर्वजी की तरफ खुद बैठ गया वहाँ अगनी जल लही थी वह महत्मा को दूर बिठा दिया वह वहाँ बैठा और एक भेड़ को ऐसी उठाया वह अगनी में भून कर ऐसी खा गया बनाने बनाने की जरूवत नहीं ऐसे दातों से खा गया खा करके कुछ मादक पदार से था उसको पिया और लेट गया वह महत्मा के तो प्राण सूख गया उन्होंने कहा थोड़ी दिर में हमारा भी जब भी ये सोके उठेगा उसको थोड़ी बाल भोग की इक्षा होगी तो अभी तो हमारे सामने भीड़ का काम तमाम किया है अब हमारे साथ भी ऐसा ही करेगा अब महराज हनुमान जी की याद करने लगे जै हनुमान ग्यान गुन सागर जै कपिस्तिंग लोकुजागर हनुमान जी को बहुत पुकारा बचाओ इससे, इसके जावी नहीं सकते भाग करके क्या करें, कैसे करें तो भगवान बुद्धी देते हैं, जुक्ती मुक्ती देते हैं तो जैसी वो सो गया, महात्मा के पास चिपिया थी चिपिया जानते हो ना, चिम्टा, वो चिम्टा था महात्मा के पास उन्होंने उसको धूना में डाल दिया लाल हो गया और वो सो रहा था तो सोते हुए उसके दोनों नेत्रों में ओपरिशन कर दिया अब अपने प्राण बचाना तो कुछ तो करना पड़ेगा और तो कुछ कर नहीं सकते तो दोनों आख उसकी जलाई बड़ी जोर से वो चिलाया और ये भागे वहां से जैसे तैसे प्राण बचा करके आए तो ऐसे भी ही लोग हैं नर्भक्षी जो मनुष्यों को खा जाते हैं और महत्माओं को तो विशेश पवित्र मान कर बड़े प्रसन होकर खाते हैं तो ये आशुरी संस्कृती है वो सब निश्चर निकर सकल मुनी खाए परमस्रधे पुझे स्री मानस मरमग्य स्री रामे स्वर्दास रामायनी जी का भाव जो नोंने भक्त माल की ब्रहटी का की ऐसे परमस्रधे पुझे स्री स्वामी रामे स्वर्दास रामायनी जी महराज अध्भुत वक्त विथा उनका अध्भुत सैली दास के उपर तो उन्होंने इतनी बड़ी कृपा की अपने हाथ से लिखित विने पत्र का दास को उन्होंने प्रदान की आज भी हमारे पास वा सुरक्षित है तो वो बड़ी सुंदर सुंदर बात मानस जी की बताते थे एक वार हम उनके पास गए तो उन्होंने कहा निश्चर निकर सकल मुनी खाए सकल मुनी खाए तो अगस्त जी सुतिक्षन जी सब कहां से आ गए जी जूट लिकाए निश्चर निकर सकल मुनी खाए सकल मने संपूर जब सभी महात्माओं को खाई लिया तो सकल मुनिन के आसमन जाए जाए सुखदीन महात्मा आए कहां से बात अटपटी सी है धंड कारिण में भगवन रिश्यों को जाजा कर दरसन दे रहें तो जब सब खाई गए निश्चर निकर सकल मुनी खाए तो पर बचा क्या तो हमने का महाराजी आप ही बताईए तो उन्होंने बड़ी अच्छी बात बताई उन्होंने कहा जो केवल सकल मुनी थे हमारे जैसे मुनियों की सकल थी मुनी नहीं थे बस तुटा तो ऐसे जो सकल मुनी उन को राक्षस खागए पर राम जी ने सोचा भले ही मुनियों की सकल में थे मुनी नहीं थे पर भाई भेश तो साधू का था संत का था रिशी मुनी महत्मा का था तो राम जी ने उन सकल मुनियों को भी मुनी ही माना तो निश्चर निकर सकल मुनी खाए भाई सब होग घर छोड़के चले आते हैं जंगल में पर जंगल में बस जाने मात्र से और कोई एक विशेश बेश भूशा बना लेने मात्र से सब रिशिमुनी महात्मा नहीं बनते हैं उनके जैसा आचरन हो वे ही महात्मा माने जाते हैं तो राम जी ने अपनी करुणा दिखा दी कि तुम भीतर से महात्मा न हो सकल भी महात्मा की हो तो भी हम तुमको महात्मा ही मानेंगे और तुम्हारी रक्षा करेंगे तो राम जी ने निश्चरहीन करूं मही भुज उठाय प्रणकीन राम जी ने भुजा उठा करके प्रतिग्या की के मैं धर्ती को निश्चरों से भीहीन कर दूँगा यही है राम जी का रोश और यही रोश है अगनी स्री राम जी का जो रोश है उसकी जो अगनी है क्रोध रूपी जो अगनी है ये क्रोध रूपी अगनी क्यों कहा क्यों कहा गोश्वामी जी ने इसलिए कहा कि ये सब संताप राध करने वाले हैं भकताप राध करने वाले हैं जो अपराध भगत कर करही राम रोश पावक सो जरही और राम जी के रोश रूपी अगनी में जल जाती है जल जाता है हमारे पुझ गुर्दे उस्री भक्तमाली जी से किसी जिग्यासु ने पूझा कि महाराजी अमुग जगह लिखा है कि होलिका को ब्रमाजी का बरदान प्राप्त था तो अगनी में नहीं जलेगी तो ब्रमाजी का बरदान जूटा कैसे हो गया होलिका जल गई और प्रलाजी कैसे बच गए तो महाराजी ने कहा नहीं ब्रमाजी का बरदान जूटा नहीं हुआ क्यों बोले अगनी में नजलने का वरदान था उसको तो अगनी में कहा जली वो भक्ताप राध रूपी अगनी में जली रामरोश पावकसो जरही वो सामाने अगनी में नहीं भक्ताप राध से जन्ने जो राम जी का रोश उस रोश रूपी अगनी में वो होली का जल गई इस राम रोशा नलत ज्वाल माला मिशद ध्वान्त चर राम जी की रोस रूपी जो अगनी है और वह अगनी की जो ज्वाल माला है प्रचंड अगनी है उसके बहाने से ध्वान्त चर ध्वान्त चर्माने होता है निसाचर राक्षस उनका संगहार कर दिया हनवान जी ने राम जी की रोष रूपी अगनी को ले करके उसी ज्वाल माला के मिसमाने बहाने से हनुमान जी ने उन राक्षसों को ऐसे जला दिया सलव संगहारकारी सलव जानते हैं? नहीं जानते हैं पतिंगे दीपक जलाने पर बरसाकाल में विशेश रूप में आप देखेंगे बरसात में तमाम कीडे पैदा हो जाते हैं आप दीपक जलाएंगे तो दीपक की जोती को देकर पतिंगे आकर उस पर तूट पड़ते हैं और सुवेरे तक यदि दीपक जलता रह गया तो सैकडों जीव उसमें जल करके मर जाते हैं तो जैसे वे सलब पतिंगे वे जल जाते हैं अगनी में ऐसे ही रामजी की रामजी के रोस रूपी ज्वाला माला के बहाने से हन्मान जी ने लंका के राक्षसों को लंका दहन करके पतिंगों के जैसे जला दिया जयति मरुद अंजना मोद मंदिर हनमान जी की जय हो कैसे हनमान जी मरुद अंजना मोद मंदिर वायू और अंजना दोनों के मोद के जो मंदिर हैं भवन है हनमान जी का प्राकट हुआ तो पवन देव बड़े प्रसन हो गए क्यों हमारा संबंध हनमान जी से जुड़ गया वायु नंदन स्री हनमान जी महराज वायु पुत्र हनमान जी महराज पवन कुमार हनमान जी महराज तो पवन देव बड़े प्रसन हो गए और अन्यना अन्यना की गोद में हनमान जी प्रगट भए तो अन्यना मया परम प्रसन एक कथा मन में आगई तो सुना देते हैं लंका बिजय करके पुस्पक बिमान में बैठ करके श्री रगुना जी अपने परिकर सहत अयुद्ध्या की लिए चले मार्ग में अन्यना गिरी पड़ा तो स्री हनमान जी ने कहा प्रभो आपकी अनुमती हो तो मैं अपनी पुझ्या माता जी के चरणों में प्रणाम करके आऊं बहुत समय हो गया माता जी का दर्सन नहीं किया है चरणों में प्रणाम नहीं किया है आप अनुमती दें तो माता जी को ढोग देाऊं प्रणाम कराओं राम जी तो राम जी है शील निधान राम जी बोले अरे हम भी तो आपकी माता जी को प्रणाम करा असिरवाद लेना चाहते हैं क्या हमें अपनी माता जी का दर्सन नहीं कराओगे हर्मान जी के नेत्र भराय बोले महरा नेकी और पूँच पूँच मेरा पुत्रक तभी सार्थक होगा जब आप मेरी माता को दर्सन देंगे अरे पुत्र वही पुत्र है जो अपनी मैया है भगवान के दर्सन करा दे तो हम तो चाहते हैं कि आपके दर्सन मेरी मैया को हो लेकिन संकोच के मारे आप निवेदन नहीं कर रहे थे आपको संकोच में डाल के पर आप स्वेम कृपा कर रहे हैं ये तो दास का परम सवभाग है और मेरी माता का परम सवभाग है लक्षमन जी जान की जी सब ने का हम भी चलेंगे हम भी चलेंगे सब तयार हो गए बोले एक दो की बात ने सब चलो पुस्वभ भिमान मोड़ दिया पहुँच गए अंजना माता के निकट हनमान जी बोले आप लोग थोड़ा दूर करपा करके खड़े रहना मैं अपनी मैया से मिलूं प्रेम से क्योंकि माताएं जो है ना बीडबार में मिलना पसंद नहीं करते हैं उनके मन की इक्षा पूरी नहीं होती है बीडबार में कैसे सिर्पे हाथ फिरामें कैसे मस्तक सूंगें कैसे इसने हंकन करें कैसे लाड़ प्यार दुलार करें माताओं का उफसर नहीं मिलता तो उनको संतोस नहीं होता अब कुछ पूछ लें कुछ बता दें अब उनको संतोस हो जाता तो हन्मान जी बोले कि बीड़ बार में मेरी मैया थोड़ी घबड़ा जाएगी तो आप लोग थोड़ा देर खड़े रहें मैं अपनी मां से बता दूँ कि साक्षात रखुना जी बढ़ा रहे हैं आप दर्सन करो और नहीं तो बिना बताए जाएंगे तो उसको भी प्रसानता नहीं होगी कि अरे हमको पहले से बताया नहीं कि राम जी दर्सन देने आ रहे है सब ने का ठीक है भाई अपनी मां से मिलो हम लोग यहां खड़े-खड़े तो देख सकते हैं कि नहीं बुले हाँ आप दूर से दर्सन करो हनमान जी गए मईया के चरणों में अपना मस्तक रख कर प्रणाम किया अजरा माने हनमान जी को गोध में ले लिया मस्तक सुंगा नेत्रों से प्रेम जल बहने लग गया बहुत प्रेम से शरीज पर हाथ फिराया और मस्तक सुंगा कहा बेटा इतने दिन बाद क्यों आयो पहले तो यह बताओ हमको बिल्कुल भुला दिया इतने समय बाद क्यों आये तो हनमान जी ने संक्षिप में सारी बात बताई ऐसे ऐसे भगवान का अवतार हुआ है अयुद्या जी में और भगवान ऐसे पधारे राक्षसों ने जानकी जी का पहरण कर लिया रावन ने कपट पूरवक और फिर युद्ध हुआ पूरी कथा सुनाई और युद्ध हुआ उसके बाद फिर लंका विजय करके और राम जी आ रहे थे तब तक तो फुरुसत ही नहीं मिली अब जब फुरुसत मिली तो राम जी की आज्या लेकर हम आपके पास आएं और राम जी भी आपका दरसन करने आ रहे हैं तब तक राम जी आई गए हनमान जी तो मिल लिये थे तो मा अंजना हनमान जी पर प्रसन नहीं थी रुष्ट हो गई उन्होंने अपनी गोध से हनमान जी को उतार दिया अब उतार करके फैटकार करके कहा कि मैं तो बहुत आनंद कानभव करती थी कि तुम्हारे जैसा पुत्र हुआ है लेकिन अब मुझे बड़ा पस्चा ताप हो रहा है तुमको जन्म दे करके बताओ हमारे शीरहुनाजी कितने सुकुमार हैं उनको इतना कश्ट उठाना पड़ा युद्ध करना पड़ा इतनी सेना बंदरों की बटूरनी पड़ी अरे रावन को मसलने का काम तो तुम्हारे लिए चुटकी जैसा था तो तुमने क्या करते रहे गए तुमने हमारे दूध को लजा दिया इसलिए अब उतर जाओ मेरी गोद से अब जरूरत नहीं मताना मेरे पास तुमने हमारे दूध को लजा दिया आप सब सोचें कि बार-बार कहती हमारे दुध को लजा दिया दुध को इसका मतलब इनका दुध कोई बिसेश पावर वाला है क्या इनके दूध में कोई बिसेश सकती है क्या जामबंत जी महराज ने बीच बचाओ किया मां आप रोश का श्रमन करें, रावन कोई सामान पराक्रमी नहीं, त्रलोक विजयी रावन से युद्ध हुआ है, हन्मान जी का अविस्मर्णिय पराक्रम रहा है, उसमें हन्मान जी का दोश नहीं है, तब तक बार बार सब के मन में आ रहा था कि माता जी फिर भी ठंडी नहीं हो रही है, माता जी बार बार कहती है, मेरा दूध लजा दिया, तो इसके दूध में क्या विसेस्ता है, तो अन्यना माता परम सिद्धा है, वो सब के मन में क्या उथल पुथल मची है, क्या उहापो हो रहा है, सब वो समझ गए, उन्होंने का हमारे दूध पर तुम लोगों को संदे हो रहा है, मैं जूٹ नहीं बोलती, मैंने आज तक स्वप्न में भी असत्य भाशन नहीं किया है, मैं मनवानी क्रिया से सत्य का पालन करने वाली हूँ मैं पतिवरता हूँ सत्य की उपासिका हूँ मैं जूट नहीं बोलती अब तो मेरी अवस्था ढल गई है लेकिन मेरे दूध का प्रुभाव में अभी भी तुम्हारे सामने पस्तुत कर सकती हूँ ऐसा कह करके अजना माता ने अपना पयोधर दवाया इस्तन दवाया और दवाते ही इस्तन के एक पिछकारी दूध की निकली और दूध की पिछकारी निकली तो सामने विशाल पहाड था जैसी पहाड पर दूध की साट पिछकारी पड़ी पहाड बिदीरन हो गया, चूर चूर हो गया, दो भाग में विवक्त हो गया अब तो सब ने माता के चरणों में प्रणाम किया उले ऐसा दूद हनमान जी ने पिया है तब तो माता जी आप बिल्कुल ठीक कह रही हो किसी को कुछ करने की जरूवत नहीं थी तब स्रीराम जी ने कहा माता जी नाराज नहीं हो न देखो हनमान जी का तो एक ही विचार रहता कि हमारा नाम हो, हमारा यस हो, हमारी कीर्थी हो तो ऐसा करते तो हनमान जी का नाम होता, हमारा तो नाम होता नहीं इसलिए हमको बड़ा नाम बाला बनाने के लिए हमको यस्प्रदान करने के लिए यह हनमान जी ने ऐसा किया मेरी इक्षा से उन्होंने रावन का बद नहीं किया यह बात सुनकर माता अंजना प्रसन हो गई हनमान जी को फिर से गोद में ले लिया तो अंजना मोद मंदिर अन्यना के मोद के मंदिर है हन्मान जी अन्यना को अन्यना माता को हन्मान जी आनंद प्रदान करते हैं वायू को भी आनंद प्रदान करते हैं और नतक ग्रीव सुग्रीव दुखई का बंधो नतक ग्रीव सुग्रीव नामता विचारे का सुग्रीव लेकिन ये नतक्ग्रीव हो गया था नतक्ग्रीव मने सिर नीचा हो गया था भै के कारण शोक के कारण ही मनुष्य का सिर नीचा होता है बाली से निरंतर भैवीत रहने के कारण सुग्रीव नतक्ग्रीव हो गये थे ऐसे नतक्ग्रीव जो सुग्रीव हैं उनके दुख के समय में यदि कोई उनका सच्चा सहायक सिद्ध हुआ तो वो श्री हनुमान जी महराज हुए नतक्ग्रीब सुग्रीब दुखईक बंधो उनके दुख में बंधू बन गए यातुधानो धतक कृध कालागनिहर सिद्ध सुरसज्जनानन्दसिंधो उद्धत उद्धंड बेद विरुध आचरन करने वाले जो यातुधान माने राक्षस हैं उनके बेद विरुधाचार को देख करके आप कृध हो जाते हैं और कृद्ध हो करके क्या करते हैं बोले कालाग्नि हर हरमाने शिव कालाग्नी आप कालाग्नी प्रले कालीन अग्नी जैसे प्रकट हो ऐसे अग्नी आप प्रकट कर देते हैं और उनको भस्म कर देते हैं सिद्ध सुर सज्जना नंद सिंधो तो राक्षसों का क्रोध ही प्रले काली न अगनी के समान है और उस अगनी के समान क्रोध को आप शांत कर देते हैं एक अर्थ तो ये है और दूसरा अर्थ ये है उद्धत जो यातुधान हैं उनके वेद विरुद्ध आचर्ण को देखकर आप कृद्ध हो जाते हैं और उनको जलाने के लिए सिवजी के जैसा काम करते हैं जैसे संकरजी कृद्ध होकर संसार को दगध कर देते हैं ऐसे ही आप उन यातुधानों को सुखे इंधन के समान जला डालते हैं सिद्ध सुर सज्जनानन्द सिंधो हेश्री हनवान जी महराज सिद्ध देवता और सज्जन इनके लिए तो आप आनंद के समुध रही हैं अब देखो सिद्ध देवता और सज्जन सिद्ध कौन है सिद्ध किसको कहते है बैसे तो दिवताओं में एक प्रजाती है सिद्धों की उनको तो सिद्ध कहते ही है पर स्रीमत भागवत में सिद्धों ने ही सिद्ध की परिभासा प्रस्तुत की है सिध्ध लोग ही बता रहे हैं कि सिध्ध कहते किसको हैं भगवान की स्तुती करते हुए सिध्ध लोग कह रहे हैं अयम्त्वत्कताम्रिष्ट पियूश नद्याम मनोवारणहां क्लेषदावाग्निदग्धा त्रिशार्तो वगाधो नसस्मारदावं ननिस्क्रामते ब्रह्म संपन्न वन्नहां अयम्मनोवारणह ये मनरूपी वारण माने गजेंद्र हाथी क्लेषदावाग्निदग्धा ये संसार के जो क्लेष हैं यही दावानल के समान है इस दावानल में ये मनरूपी हाथी जलहा था मन करीबिशय अनलबन जरही हो ये सुखी जो ये ही सरपरही जलहा था अब विचार करो जंगल में भेंकर आग लगी हो रहाथी जलने लग जाए और पहले से गर्मी से प्यास से ब्याकुल हो रहा हो तो हाथी क्या करेगा हाथी उन अगने की लपटों से अपने आपको बचाने के लिए भागेगा और भागते भागते हाथी कहां जाएगा जल की और जाएगा अ कथंचे तुसे गंगाजी मिल जाएं तो बले ही गंगाजी के तट पर बसे हुए दोनों तटों पर बसे हुए घंगोर जंगल आग से जल रहे हो पर वो हाथी गंगाजी में कूद जाता है तो नसस्मार दावम उस दावा नल की प्रचन अगनी का स्मर्ण भी नहीं करता है महराज गंगाजी के ठंडे ठंडे जल में हिलोरें लेता हुआ कलोल करता हुआ इतना आनंद का अनुभव करता है कि उसको जलन का कोई अनुभव नहीं होता है ब्रह्म संपन हो जाता है ऐसे ही हमारा मन रूपी हाथी विसे रूपी जंगल में जल रहा था और इस संसार में संतों रूपी हिमाले से राम कथा गंगा बह रही है इस गंगा में हमने अपने मन रूपी हाथी को डुबा दिया तो हमें इसका संसार के कलेशों का स्मर्ण नहीं हो रहा है हम तो ब्रह्म संपन हो रहे हैं जैसे चासनी में कूद करके गुलाब जामिन रस्मे हो जाता है जलीवी इमर्ती एकदम रस्भरी हो जाती है ऐसे ही अब तो हम ब्रह्म संपन हो रहे हैं सीधा साधा सरलर्थी यह है कि जिसका मन भगवन नाम रूप लीला धाम के रस्मे निरंतर डूबा रहे उसी को सिध्ध कहते हैं ऐसे जो सिध्ध हैं उन सिध्धों को भी आप आनंद प्रदान करते हैं राम चरित्र सुनिवेको रसिया प्रभुचरित्र सुनिवेको रसिया राम लखन सीतामन वसिया आप निरंतर राम कथा सुनते हैं तो आपकी सनिधी में बड़े बड़े सिध्ध भी आते हैं कि यहां राम कथा सुनने को मिल जाएगी क्योंकि सिध्ध कहती उनको जो कथा के रसमें डूबे रहें वो आपके साथ कथा के रसमें डूबे रहते हैं किम पुरुषबर्स में हनमान जी कथा सुनते हैं गंधर्व के द्वारा गंधर्वों के द्वारा और सिध्धों के सहत हनमान जी उस कथा रसमें डूबे रहते हैं हनमान जी महराज तो ऐसे सिद्धों को भी नामरूप लीला का रस्परदान करके, कथा कीर्तन का रस्परदान करके, उन्हें भी आप आनंधित करते हैं, और देवता, देवता कौन है? एक तो सिद्धों की परिवासा हो गई, देवता कौन है? देवता भी देवता नहीं है यदि भगवान से भिमुख है तो अब भले असुर हो पर भगवत सनमुख है तो देवता से भी बढ़कर के है देवताओं में सबस्टिश्च कौन है इंद्र देवराज इंद्र ओ देवराज इंद्र महाभागवत ब्रता सुर्ञ से क्या कह रहा है आप तो सिद्ध महात्मा हैं, पताओ हम देवता होकर देवराज होकर भगवान में बुधी नहीं लगा पा रहे हैं तो आपने असुर देह प्राप्त की है फिर भी आप भगवान के इतने उच्चिकोटी के भक्ते हैं क्या सुन्दर सुन्दर भाव आपकी वाणी से निकल लें महाराज आपको प्रणाम है दिवुक्रीडा बिजगीसा स्वपनकांति गती इस सब अर्थ में दिवुधातू है हम जिस अर्थ को कहना चाहते हैं वो यह है जो राम जी के साथ खेले राम जी जिसके भीतर खेले और जो राम जी के साथ खेले जो राम जी जिसके हुर्दय में प्रकासित हुमे जो राम जी में रमे और राम जी जिसमें रमे सच्चा देवता तो वही है ऐसे जो देवता हैं उनको आप आनन्द देने वाले हैं आपकी कथा सुनकर बेभी आनन्द का नभव करते हैं देवता और कौन सज्जनानन्दकारी सज्जन सज्जन कौन है दिरमन्दुदाजी सज्जन कौन है बुले राम राम तेही सुमिरन कीना रदे हरसिक पी सज्जन चीना अच्छा एक वाल बताओ हम सम लोग सज्जन बनना चाहते हैं कि नहीं सज्जन बन जाएंगे सज्जन हो जाएंगे तो बिना हन्मान चालीसा पड़े भी हन्मान जी रक्षा कर लेंगे क्योंकि साधु संत के तुम रखवारे असुर निकंदन राम दुलारे सज्जन कोने जो सुवेरे जगने से लेके सोने तक और सोने से लेके जगने तक निरंतर राम राम करे हन्मान जी उसी को सज्जन कहते हैं और ऐसे सज्जन जो विभीषन हैं उनको राम जी के गुण सुनाकर राम जी की लीला सुनाकर उनको भी आनंद प्रदान करने वाले हैं महराजी केवल आनंद प्रदान करने वाले नहीं आनंद सिंधो आनंद देने वाले नहीं हैं कि तोला दो तोला आनंद दे दिया चटाक दो चटाक दे दिया ऐसा नहीं है ऐसे शिद्धों को देवताओं को और सज्जनों को आप प्रेमा नंद सिंधु में डुबा देने वाले हैं बोलो भक्त बत्सल भगवान की जय ऐसे आप हैं और कैसे हैं जयति रुद्रा ग्रणी बिश्व बंध्या ग्रणी बिश्व विख्यात भट चक्र वरती साम गाता ग्रणी काम जेता ग्रणी राम हित राम भक्ता अनु वरती जयति रुद्रा ग्रणी हे हनवान जी महराज आपकी जय हो आप तो रुद्रा ग्रणी हैं एक आदस रुद्र है ना उन समस्त रुद्रों में ग्यारह रुद्रों में आप अग्रणी हैं सबसे प्रधान हैं क्यों? बुले प्रधान इसलिए हैं ग्यारहों रुद्रों में आप प्रधान हैं इसलिए आप प्रधान हैं क्योंकि आपको भगवान स्री राम की साक्षात सेवा का सवभाग्य प्राप्त हुआ है राम जी की सेवा का सुख जैसा आपको मिला है वैसा किसी को नहीं मिला ये रुद्र भी शिवी जी भी आपके माध्यम से ही सुख कान्वों करते हैं प्रभु कर्पंकर्ज कपी के सीशा सुमिरी सुदसा मगन गोरी सा राम जी ने हनमान जी के सिर पर हात पदर आया तो संकर्जी कथा कहते कहते मगन डूब गए कथा बंद हो गई पारवती जी ने कहें इनको क्या हो गया अस्रुकंप पुलकादी सब साथ उक भाव जग गए तो उसमें लिखा नहीं है पर हमको ऐसा लगता है कि माताजी ने थोड़ा संकर्जी को हिलाय डूला है बोले प्रवो क्या हुआ कथा कैसे बंद है अरे बोले चिड़ो मत चिड़ो मत क्यों बोले हनमान जी के सिर पर राम जी का हाथ है और आनंद कानभव मुझे हो रहा है क्योंकि इसलिए तो मैं हनमान जी के रूप में आया हूँ कि ऐसे तो राम जी ये मेरे सिर पर हाथ रखेंगे नहीं इस रूप में मैं कृतार्त हो जाओंगा तो आप राम जी के साक्षात वातसलिकोस्नेह को प्राप्ट करने वाले हैं इसलिए आप रुद्रा ग्रणी हैं आपकी जय हो और आप कैसे हैं बिश्वबंद्या ग्रणी बिश्वबंद्या ग्रणी इसके दो अर्थ हैं एक अर्थ हो तो यह है कि तमाम लोग विश्वबंद्य होते हैं सारा संसार उनके सामने नत्मस तक है अरे सब जगे कहने किने किसी किसी ने दिवता की पूजा होती ही नहीं कहीं गनेशी की पूजा जादा है कहीं सूरी नारेन की पूजा जादा है कहीं संकर जी की पूजा जादा है कहीं नारेन भगवान की पूजा जादा है और भगवती के क्षेत्रों में चले जाओ बिंध्या चल और कामा क्या आदि भगवती की पूजा जादा है ये सब के सब देवता बिस्वबंदे हैं पर हनमान जी आप अग्रणी हो पूरे संसार में जितने मंदर हनमान जी के मिलेंगे उतने मंदर किसी के नहीं है मंदर की भी जरूवत कहा है महाराजी एक पेड में सिंदूर चड़ा दिया थोड़े दुनों में लोग कहते हैं सिद्ध हनमान जी ये पेड में प्रगट हो गए सिंदूर चड़ा दो कोई शिला पड़ी हो शिला कोई इसनान करा के और सिंदूर चड़ा दो तो उपलब्द हो जाए तो दो आँख और चिपका दो हनमान जी प्रगट हो गए अरे और तो और इंटा इंटा को सिंदूर चड़ा के उसमें नेत्र लगा दे तो वही हनमान जी बन जाते हैं बले ही मंदिर गाओं में संकर जी का देवी जी का रामकृष्ण का मंदिर नहों पर हनमान जी के बिना कोई गाओं नहीं सब गाओं में हनमान जी का मंदिर जरूर होगा और तीर्थों में जाओ तो वहां तो हनमान जी हनमान जी श्री जगनाथ पूरी में जहां अरुनत द्वार से प्रवेश करते हैं वहां भी हनमान जी है फिर आगे बढ़ेंगे तो हनमान जी फिर पीछे द्वार पर जाएं तो हनमान जी इधर द्वार पर उधर द्वार जिधर जाओ वह आनमान जी दिखाई पड़ेंगा कान पाता महाविर आनमान जी सबकी समस्या का समाधान आनमान जी करते हैं पस्चिम द्वार है ना कान पाता आनमान जी जहां है पस्चिम द्वार है तो जगना जी बोले कि आप हमको ये जगह छोड़के जाना पड़ेगा रुक्मनी जी लक्षमी जी बोली क्यों तो ले आपके पिता जी सोने नहीं देते हैं लक्षमी जी के पिता जी जानते हैं न समुद्र इतनी जोर की गरजना करते हैं कि हम सो नहीं पाते हैं सोरगुल में नीद कहा है सरकार जाओ तो मत यहां से हनमान जी का इसमरण किया हनमान जी आ गए क्या समस्या है माता जी आ गया करो अरे समस्या क्या है हमारे पिता जी की आबाद जादा होती इनको नीद नहीं आती है अच्छे इतनी सी बात है कोई बात नहीं हनमान जी सारे शब्द को पी गए समुद्र की तो महराज वहाँ से ठीक आगे बढ़ो तो समुद्र की घरजना सुनाई पड़ती है और मंदिर पर सर में समुद्र की घरजना नहीं सुनाई पड़ती है मंदिर के बार तक घरजना आगे पीछे समुद्र की गर्जना, आज भी चमतकार है, हनमान जी समुद्र की गर्जना के शब्द को ही पी गए, बेड़ी हनमान जी है, हनमान जी स्री राम जी के अवतार काल में समुद्र कईवार जगनातपुरी को डुबा देता था, तो सिकायत राम जी के दरवार में पहुंची महराज ये समद्र तो पूरी बासी सिकायत करने गए सरकार ये तो बहुत दुखे की बात है समद्र कई वार डुबा देता है पूरी को तैस नैस हो जाती जगनात पूरी राम जी गोले जाओ हनमान जी तो फोड़ा डांट लगाओ समद्र को तो हनमान जी आकर बिराज गए समद्र माना फिर हनमान जी वहां से चले आए प्रसमुद्र को तो फिर समद्र आ गया फिर लोग पहुँचे महराज कई बरसों तक तो कोई उपद्रव नहीं था फिर समुदर आ गया फिर तहसनेह सब हो गया राम जी ने हनमान जी को बोलाए हनमान जी कहाँ आप थे ना वहाँ वोलित थे या वो वहाँ हमेशा कहां रहते समुदर का जलबाई उनकूल नहीं पड़ता वहाँ लोग भात ज्यादा खाते हैं हम तो लड़ुआ खाने वाले हम भात खाने वाले तो हैं नहीं पहलवान को भात कहां पचे महराज बढ़िया बादाम का हलुआ चाहिए चूर्मा के लड़ू चाहिए माल पुआ चाहिए तो राम जी बोले हनमान जी बोले महराज वहाँ भात खाते खाते परिसान होगे चले आए क्या करें तब राम जी ने प्रेम की जंजीर में हनमान जी को बांदिया बेडी डाल दी तो आप जाओगे नहीं आपको यहीं खुब लड़ुआ खाने को मिलेंगे यहीं मालपुआ खाने को मिलेगा आज भी हनमान जी को खुब लड़ु का भोग लगता है वहाँ हनमान जी जहाँ जाओ वहाँ हनमान जी की पूजा सबसे ज़्यादा है को होत है हनमान जी की पूजा आज भी हनुमान जी के सैक्णों ऐसे स्थान इस देश में हैं, जहां एकदम चमतकार आज भी प्रत्यक्ष है, और लगता दिवी दिवता तो थोड़ा तांदुपट्टा सो गए, हनुमान जी जगरे हैं, सब जगे जागरत है हनुमान जी विश्व बंद्या ग्रणी, विश्व बंद्य जो देवता हैं, उनमें आप अग्रणी हैं, मानें विश्व बंद्य देवताओं में भी सरवाधिक पूजा यदि किसी की होती है, तो आप की ही होती है हनुमान जी महराज की हनुमान जी के विग्रह किन किन देशों में हैं इसको पढ़ने के लिए गीता प्रेश से प्रकासित हनुमान अंक पढ़ना चाहिए उसमें तमाम देशों में भारत के बाहर के देशों में भी हनुमान जी के बिग्रह प्राप्त हुए हैं ऐसी हनुमान जी महराज की महिमा है पूजी श्री रमन रिती वाले महराजी के साथ हम स्री लंका गए थे राम जी के लिलास्तल देखने वहां महराजी एक पहाड ही है कहते हनुमान जी ने यहां भिस्राम किया दिन बन उदासी भी हमारे साथ थे तो महराज दूर से दर्सन करने में भावना बनाने नहीं पड़ती ऐसे लगता पूरा पहाड ऐसे लगता हनमान जी ऐसे हाथ छाती पे धरके सो रहे हैं लगता ही नहीं हनमान जी की नासिका ठोड़ी मुकुट भुजाएं चरण वक्ष कोई मूर्ती नहीं परवताकार परवत की ही आक्रती ऐसी है वहां महत्माव ने हनमान जी भी पदरा दिये हैं और कोई जमाना ऐसा भी था कि वहां के लोग हनमान जी पदराने का बड़ा बिरोध करते तो करें जो हमारे आग लगाने वाला उसके हम पूजा क्यों करें पर चलो हम पूछते हैं चलो आप आग लगाने वाला मान के पूजा न करो पर पूरा पहाड का पहाड़ हनमान जी के स्वरूप में है उसको आप क्या करोगे आपकी सरवत्र पूजा है और दूसरा अर्थ है विश्वबंद्या ग्रणी विश्वबंद्य कौन है विश्वबंद्य माने सरवत्र जिसकी पूजा होती हो सरवत्र जिसकी बंदना होती हो उसको विश्वबंद्य कहते हैं विश्वबंद्य कौन होता है राजा राजा नहीं होता है बिश्वबंदे कौन होता है स्वदेशे पुज्यते राजा बिद्वान सरवत्र पुज्यते राजा की पूजा अपने राज्य की सीमा में होती है जहां का वो राजा है वहां उसकी पूजा होगी और बिद्वान सरवत्र पूज्यते बिद्वान की पूजा सब जगे होती है एक महात्मा है हमारे बड़े प्रेमी अब बहुत समय से उनका दर्सन नहीं हुआ कुछ जोतिस भी जानते हैं हाथवाद देखना भी जानते हैं तो कुछ महात्माओं की जमाती त्यागी तपस्यों की जमात रास्ते में कुछ खाने को मिला नहीं भूके प्यासे महात्मा एक हनमाजी के मंदर पे आ करके पड़ गए अब चले थे पैदल तो भूक बहुत जोर की लगी और वहाँ बगल में एक विद्याले था इस्कूल था तो इस्कूल में इंटर्वल हुआ बीच में जो मध्यान भोजनाव कास होता है वो हुआ तो उसके समय बच्चे आए तो महत्माओं ने पूछा कि भाई यहां कोई कितना गाओं है पास में कोई ऐसी व्यवस्था नहीं कि महत्माओं भूके हैं कुछ बोजन मिल जाए वो महराज ऐसे लोगों का गाओं था जिनकी महत्माओं में रंचमात्र सरद्धा नहीं थी ओ तो समस्टे ऐसे ही फोकटिया हैं ऐसी मारे मारे इदर से उदर डोलते हैं महत्माओं में श्रद्धा ही नहीं थी तो वहाँ किसी ने का बाबा जी चाहे यहां भूके प्यासे मर जाओ यहां कोई पानी की भी पूछने वाला नहीं है इसकूल के किसी कर्मचारी ने का बाबा यहां कुछ नहीं यह तो गाओं घोर नास्टिकों का गाओं है अब महराज गर्मी कहां जाएं भूक के मारे ब्याकुल तो अब क्या हो भईया उले कुछ चमतकार दिखाना पड़ेगा चमतकार को नमस्कार होता है पुझ पहड़ी बाबा महराज कहते थे पुरानी कहावत है दुनिया पुझाओ मककर से रोटी खाओ घी सक्कर से कुछ नहीं कुछ करना पड़ेगा मककर एक लड़के को बुलाया एधारा पेटा एधारा यतने साल पेड़े तुम बीमार पड़े थे एक घटना तुमारे साथ घटी हाँ बाबा जी घटी तो सही तुम एतने भाई हो उले हाँ तुमारी इतनी बहन है हाँ तुमारे पिताजी ऐसे कुछ बतना जी ओतिस में कुछ बातें तो सही होती ही हैं कुछ गोल मटूल होती हैं वो सब में लगव हो जाती हैं आप बहुत अच्छे आदमी हैं बुरा आदमी भी अपने को बुरा तोड़ी से मसता हैं आप बहुत भले आदमी हैं आप लोगों पर विश्वास करते हैं और आपके साथ विश्वास कात हो जाता है ऐसा तो प्राय सब के साथ होता है आपके पास पैसा आता तो है पर टिकता नहीं है अरे भी यह टिकता किसके पास है खर्चोंने के लिए आता है आप लोगों के साथ बहुत भला करते हैं पर प्राया आप के साथ बुरा हो जाता है ऐसी भावना प्राया सबकी रहती है तो ऐसी कुछ बातें गुल मटोल भी साथ में याद करके रखी जाती है हमें याद नहीं है क्योंकि हम ज्योतिस जानते नहीं बाकी जोतिस ऐसी विद्या है हस्त रेखा तो उसमें आपको कहीं जगह ना मिल लही हो कोहां जगह मिल जा है हमारे बाबुजी बता रहे थे जगदिश बाबुजी बाबुजी हम ट्रेन में जा रहे थे कहां से कलकता से पूरी तो ले हमारा सादू संत का भेश देखे और अब ऐसे सामाने टिकेट ले रखा था कुछ गंटों का रस्ता तो बोले बाबा जी हाथ बाद देखना जानते हो बाबुजी तो जारे कहां जाने हाथ देखना तो बाबुजी तो चतुर तो ही हैं आखिर तो एक मारवाडी बैसे हैं और बयो ब्रदवई हैं उन्होंने करें हाथ मुखा देखाते हो हमको बैठने की जगह हैं नहीं तुम लोगों में इतनी भी इंसान यतनी के एक बुजुर्ग खड़ा है और तुम बैठने को पर बाबा जी बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ फिर बुले माराज हाथ देखना पड़ेगा तो इधर उधर की बात करते रहे बैठने की जगह मिल गई हमसे हमने ऐखने हाथ देखना तो नहीं जानते पर वो हाथ सामने कर दिया तो आपकी बागे रेखा बहुत ऐसा हो जाता है वो महत्मा तो जानकार थे उन्होंने कुछ बातें सही सही बताई अब बच्चे ने जाकर कि मास्टर जी से कहा मास्टर, हेड मास्टर सब आ गए ले हमारा हाथ देखो, हमारा हाथ देखो अब महत्मा ने मकर दिखाया ओ जोर से डाटा इतने महत्मा भूके प्यासे यहां पड़े हैं कोई पाने की पूछने बाला नहीं है और खाली हात्मा दिखाते हो पहले महत्मा की सेवा करो पर सब का भूत भविस्ट देखा जाएगा सब को बताया जाएगा महराज क्या लाएं तुरत महराथ दूद आ गया मिठाई आ गयी फल आ गया ओ सब आ गया महराज जी और सब प्रेम से खाए पिये तब तक की स्कूल का समय पूरा हो गया महत्मा राद पर हो यह सुवेरे चले गए तो अब यह क्या विद्वान सर्वत्र पूज्यते यदि वो विद्या उनमें न होती तो सब लोग भूखे ही रह जाते विद्या प्रचन धन है गुप्त धन है विद्या विद्या राजसु पूज्यते नही धनम विद्या भीनो भीनहा पशुहू विद्या भीन को पशु कहते हैं और हनुमान जी विष्व बंद्या गर्णे ग्यानिनाम अग्रगर्ण्यम विद्वनों में ग्यानियों में श्री हनुमान जी अग्रगर्णे है और कैसे है हनुमान जी विष्व विख्यात भट चक्रवरती हनुमान जी विष्व विख्यात भट हैं विश्व विख्यात भट ही नहीं है भट चक्रवरती विश्व विख्यात तो रावन भी था विश्व विख्यात तो और भी तमाम असुर हुए पर इन सब विश्व विख्यातों के चक्रवरती समराट है हनमान जी इसका मतलब है हनमान जी से धिक बलवान और कोई दूसरा न ना आगे होने वाला है एक भजन गाते हैं कोई हुआ न होगा मतवाला जरा सी बात पे लंका जला डाला क्या गीत गाते हैं कोई कैसिट में सुना है मुझको याद नहीं है काया है ने किसी ने हुआ न होगा मतवाला जरासी बात तो तो तुमने लंका जला डाला ऐसा कुछ है कैसेटों में कहीं कहीं सुनाई पड़ता है रिकार्डिंग में याद आएगा तो हम बताएंगे आपको बड़ा अच्छा काया है किसी ने तो ऐसे आप विश्व विख्यात भट चक्र वरती हैं और कैसे हैं वोले साम गाता ग्रणी हाहा हाई साम वेद का गान करने वालों में हनमान जी सबसे स्रेश्ट है संपूर्ण वेद छे अंगों के सहत हनमान जी को कंठस्त है शडंग वेद विदुष्य हनमान जी अउसमें साम गान करने में तो हनमान जी से बढ़कर कोई दूसरा है ही नहीं साम गाता ग्रणी और साम वेद का ही उप वेद गांधर्व वेद है जिसको शास्त्री संगीत कहते हैं वैदिक संगीत कहते हैं तो हनमान जी से बड़ा सांगी तक भी इस ब्रह्मांड में और कोई दूसरा नहीं है सामगाता ग्रणी सामवेद गाने वाले हैं इसलिए दो प्रकार के घंटा का वर्णन मिलता है एक गरुर घंटा एक हनुमत घंटा इधर तो लोग केवल गरुर घंटा गरुर घंटी ही समझते हैं पर दक्षिन भारत में अशोग जी को पता होगा दक्षिन भारत में जहां जहां स्री राम मंदिर होते हैं वहां जो घंटा बजाने वाला जो हनुमान जी का होता है राम जी का जो घंटा बजाने वाले जो घंटी होती न बजाते हैं उसमें हनुमान जी अंकित होते हैं देखा होगा आपने हमने देखा है उसमें गरुड जी के स्थान पर हनुमान जी अंकित होते हैं उसको हनुमत घंटा कहते हैं दक्षन भारत में आज भी मिलता है, हनुमाद गंटा, सदाचार महोदधी नामग्रंथ में लिखा है, स्री राम जी की पूजा में, हनुमान के चिन्न से युक्त गंटा बादन करना चाहिए, गरुड गंटी क्यों बजाते हैं, क्योंकि गरुड गंटी बजाने से, एक अंग की निवनता पूरी हो जाती है, गरुड गंटी बजाने से, गरुड जी के पंखों से, सामवेद की रिचाएं प्रकट होती है, तो गरुड गंटा बजाने से, और वो कमी पूरी हो जाती है, इसी तरह से हनुमान जी के घंटा से भी सामवेद प्रकट होता है, क्योंकि सामगात अग्रणी सामबेद गान करने वालों में आप अग्रणी हैं हनमान जी के जैसा उत्तम गायक और कोई दूसरा नहीं है एक कथा सुना देते हैं एक समय की बात भगवान श्री हरी कथा तो लंबी हम छोटी करके सुना रहे हैं भगवान श्री हरी श्री मन्ना रहेन और भगवान सदाशिव दोनों कोई स्वपन हुआ स्वपना स्वपन हुआ भगवान नारण ने स्वपन में क्या देखा करपूर के समान जिनका गवरण है चंद्रमा और कुंद की कली की कांती भी श्वेत संखे की कांती भी बिलज्जित हो रही है ऐसे भगवान श्रीव नीलकंठ भगवान श्रीव लाल-लाल जिनके चरण कबल है और संदर जिनके करतल है अखंड भस्म रमाय हुए है ऐसे भगवान श्रीव व्याल यग्यो पवीती भगवान श्रीव कमल दल जिनके नेत्र है बड़ी संदर मंद मुश्कान है और वे भगवान श्रीव शांभवी मुद्रा में ध्यान की मुद्रा में बैठे हैं, गंगा उच्छलित हो रही हैं, जटाओं पर चंद्रमा है, बड़ी सुन्दर भगवान शिव की शोभा हो रही है, ऐसा दर्शन भगवान नारण को स्वप्ण में संकर जी का हुआ, ओ संकर जी को दर्शन हुआ, भगवान नारण से इस पर यंक पर विराजे हैं, पदमा संसे बैठे हैं, बड़ी सुन्दर भगवान का मेघश्यावल कोमल स्री अंग है, पीताम बरधारन की हुए हैं, चोडी लाल किनारी है, लाल लाल चर्ण तल हैं, द्वज अंकुष बज्र आदी के चिन से इसुसोवित हैं, चार भुजाएं ह ऐसी अंक में रखकर के भगवान ध्यान की मुद्रा में बैठे हैं, दो भुजाओं में शंक चक्र है, और मुष्कुरा रहे हैं, आनंद में विभोर हो रहे हैं, ऐसे भगवान को, ऐसे भगवान को देखा संकर जी ने स्वप्न में, तो दोनों ही देवता जब नेत्र खु चाहिए है, चल कर प्रत्यक्ष दर्सन करना चाहिए, तो वईकुंठ से भगवान नारण चल पड़े, अथवा चीर सिंदू से को, भगवान नारण चल पड़े, और कैलास से संकर जी चल पड़े, और दोनों चले महराज ये कही मुहूर्त में, और दोनों का मिलन मानस सरू चाहिए, एक दूसरे का प्रेम से प्रगाढ आलिंगन किया, और महराजी आलिंगन करने के बाद, अब दोनों देवता मित्र तो है ही है, हरी हर का सक्य प्रसिद्ध है, दोनों देवता मानसरूबर के जल में उतर गए, जल में खेलने लग गए, तैरने लग गए, जलक क्री जलक क्रीडा भी एक बड़ा सुख देने वाली होती है, जिसको जल में जल प्रिय जो होते हैं, उनको बड़ा सुख मिलता जल में तैरने में, यद्यपी तीर्थ में ज्यादा उचल कूद नहीं करनी चाहिए, लेकिन ज्यादा आनन्द होता है तो जल में खूप तैरने का मन करता है हम भी अपने को सही मित नहीं रख पाते हैं जल को देख करके आज सुवेरे पीरी पोखर में सनान हुआ बरसाने में पीरी पोखर पीरी पोखर जहां स्री ब्रिश्वान उलाडली राधा रानी ने विवाहक के पूर्व जोन को मेहदी रचाई गई थी और हल्दी च चड़ाये गया था ऊबटन लगाया गया था तो राधारानी ने अपने चरण और हात वहाँ धोए और अपने ओटन को वहाँ धोया तो पीरी पोखर जो है ना वो श्री जी की अंगकांती से युकत है अंग राक का विमोचन वहाँ हुआ है बड़ी महिमा है पीरी पोकर क तो सुवेरे श्री रसिक माधव दासी और दास और संत गये सुवेरे विश्नान करने वहाँ प्रियस्वर महादेव जी का भी दर्सन है तो यद्यपी बाद में हमको याद आया कि हमको ऐसा नहीं करना चाहिए था लेकिन जैसे ही जल देखा तो दंड़ोत प्रणाम करके बुर्ज से ही चलांग लगा दे धडाम से कूदे और जब कूदे तो यद्यदा चरति स्रेश्था फिर जितने थे सब कूद कूद के नाए पिर हमने प्रार्थना के भाई यहाँ कुछ कचड़ा उचड़ा हो रहा है लोग पन्नी बगएर डाल दिये हैं इसको थोड़ा सफाई भी करो संतों ने सफाई भी किया वहाँ तो जलक कृड़ा का भी एक सुख है कहने का मतलब यह है याद आगया हमको इस सब जटा गी ले हैं हमारे इसलिए खोल दिया तो महराज हरी हर का सक्ष्य प्रसिद्ध है जलको जैसे ही देखा दोनों ही जल प्रिय है सात्विक लोग जलप्रिय होते हैं आसुरी वृत्ती बाले लोग उनको पानी से बहुत घवडाट होते हैं जल, पुष्प, चंदन यह सब सात्विक पदार्थ हैं पवित्र पदार्थ है, इसलिए पवित्र आत्माओं को यह प्रिय होते हैं भगवान का कुउप बशेप होता कि नहीं होता ओ संकर्जी स्थ्यृ नोयुक्त जलधारा प्रियो शिवहा संकर्जी स्थ्यृ बढ़ा प्रिय है श्री ब्रन्दावन विहारी लाले की जै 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 श्री रादे तो भगवान की दया से क्या हुआ कि दोनों देवता जल में तैरने लगे खेलने लगे जलक क्रीडा करने लगे अब एक दूसरे को पर जल उलीचे ने लगे अब हरी हर का जलक क्रीडा जल बिहार ऐसा अध्वत हुआ कि हज्जारों वर्षवती तो हो गए वो जल से ही निकलाओ, खेल रहे हैं जल में, हाँ हाँ कार मच गया, बहिया ये जल बिहार से कौन इनको रोक है, ये तो बाहर निकलती नहीं, वस उसी में खेल रहे हैं, एक दूसरे के उपर जल उलीचते हैं, तेरते हैं, कभी संकर जी गोता लगा के भगवान का चरण पकड करके खीच के ले जाते हैं, ऐसी कूब, कभी संकर जी भगवान, कभी भगवान संकर जी एक दूसरे में खेलने लग जाते हैं, एक दूसरे कूब पर चड़कर के छलांग लगाने लग जाते हैं, पानी में सब काम होते हैं, तो वो सब लीला कर रहे थे, अब क्या हो कैसे हो, आजी श्तुती करकर के ठग गए, सरस्वती जी ठग गई, गनेशी ठग गए, भगवान के पारषत सब ठग गए, वो ध्याने नहीं देते कौन खड़ा है, वो खेल रहे हैं, अब क्या हो, हरी हरी की जलक कृड़ा कैसे बंद हो, ये जलक कृड़ा से बिरत कैसे हो, तब स्री हनमान जी का आवान किया गया, और गीता प्रेश के हनमान अंक मे इस चरित बहुत बढ़िया से है, हनमान जी महराज बैट गए, अब सब केबल बैट करके देखो, अभी इनका खेल बंद होता है, हनमान जी बैट गए, साम गाता ग्रणे, साम वेड़ गाने वाले मे हनमान जी अगरगण है हनमान जी ने तानपूरा समाला और तानपूरा के स्वर छेड़ करके जैसे ही राग रागनियों में उन्होंने केवल और केवल राम नाम का गाना आरंब किया हनमान जी गावे राम नाम को राग तो है है, हनमान जी तो अनुराग की मूर्ति है तो है राम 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 तो उस सुंदर गाया अनमानजी ने एसा सुंदर राम नाम गाया कि उस संगीत को भगवन नाम को सुन करके बोले बावा तो व्याकुल हो गई इतना प्यारा नाम कहां से सुनाई पड़ आ है जाकुल हो गया तो खेल बंद हो गया भगवान भी सुनने लग गए सब हनमान जी का संगीत सुनने में मस्त हो गए और फिर हनमान जी ने राम नाम का कीर्टन सुना कर दोनों देवताओं को जलक क्रीडा से विरत किया ऐसे हनमान जी गायक है कि इनके संगीत से हरी हर भी मोहित हो जाते हैं हरी हर को भी नचा देते हैं ऐसे हनमान जी साम गाता ग्रणी और कैसे हैं हनमान जी काम जेता ग्रणी काम को जीतने वाले जितने भी हैं उनमें अग्रगर्णे हन्माजी है काम पर विजय प्राप्ट करना बड़ा कठिन है पुझ धर्मसंग वाले गुरु जी सुनाते थे आपको भी श्लोग कंठस्त होगा विश्वामित्र परासर प्रभरत यहा बाताम्वु परनाशना विश्वामित्र परासर आदि रिशी कोई केवल हवा पीके रहते कोई केवल जल पीके रहते और कोई केवल पत्ते चबा कर रहते बाताम्वु परनाशना ते पिश्ट्री मुखपंकजम सुललितम द्रश्ट्वईम मोहंगता वे भी सुन्दरियों का इस सुन्दरिय को देखकर अपना धाईरिय खो देते ऐसे चलत्र पुरान इतिहास में प्रसिद्ध हैं हमारे पुझ पहाड़ी बाबा महराज तो कहते थे केक सिद्ध पुरुष थे उनके पास बहुत से महापुरुष आते थे तमाम साधक आते थे इस्त्री पुरुष हर जाती के हर वर्ग के लोग आते थे महराज बोलते बहुत खंते इकात कोई शब्द बोले तो बोले नहीं तो इसारे में उपदेश करते थे वो पर उनके पास आने से लोगों को कोई ने कोई साधन मिल जाता था बड़े सिद्ध पुरुष थे तो महराज जी सुनाते थे कुन सिद्ध महात्मा के पास एक पुरुष शाधक गया और उस पुरुष शाधक ने कहा से परेशान काम विकार से हूँ काम विकार से मुझे बहुत परेशानी हो रही है ये विकार कटक रहेगा इतना साधन करने के बाद भी विकार नष्ट क्यों नहीं हो रहा है तो महात्मा मुश्कुराए अब मुश्कुरा करके ऐसे सारा किया ऐसे सारास ले को राम राम करते रहो ज्यादा इसके पीछे मत पड़ो कि ये नहीं हुआ राम राम करो जितना कर सकते हो करो क्यों? बोले ये बंद होने वाला नहीं है क्यों? तो उन्होंने महात्मा ने क्या किया? भिक्षा वहां रखी थी आटा तो एक मुठी आटा ऐसे दिखाया है महराजी के मुखारविंद से इस तो नहीं बात सुना रहा हूँ उन्होंने महात्मा ने कहा 24 घंटे में एक मुठी आटा भी फांकते रहोगे तो ये विकार से परिशान रहोगे अन्य खाओगे तो कुछ न कुछ तो इंद्रियों में बल बढ़ेगा विकार तो आएगा थोड़ी देर बाद एक नारी साधिका आई उसने का महराज मैं साधन तो आपकी प्रिणा से करती हूँ पर मैं भी इसी विकार से बहुत परिशान हूँ क्या करूँ ये कब जाएगा तो महत्मा ने उनको भी सारा किया माला जब ओ राम राम करो जाएगा नहीं क्यों तो उनके धूना सामने जल रहा था धूना की एक मुठी राख उठाई और मुठी राख उठा करके कहा जब तक मुठी बर राख नहीं बन जाओगी तब तक रहेगा क्योंकि शास्त्रों के अनुसार पुरुष की अपेक्षा नारियों के देह में काम की प्रवलता दस गुनी अधिक होती है इसलिए महात्मा ने कहा तुम मुठी वर राक बन जाओ तो भी विकार तो रहेगा इसलिए भजन करो भजन से ही सारे विकार नश्ट होते हैं और देखो इस कराल कलिकाल में राम नाम का जब करके तमाम आत्मा निर्विकार हो गए इसका मतलब है आप इसके पीछे मत पढ़ो आप राम नाम के पीछे पढ़ जाओ राम नाम के पीछे पढ़ जाओ तो हरी नाम ही आपको निर्मल बना देगा निश्काम बना देगा निर्दोस बना देगा भगवान के नाम में अचिंत अनंत सामर्थ है सारे विकारों को सरवत्था समाप्त करने की सामर्थ यदि किसी में है तो भगवान के महा महिमा में नाम में हनमानजी काम जेतागरणी काम विजय प्राप्ت करने वालों में हनमानजी अगरणी आजकल विश्व सुन्दरियों का चुनाव होता है उनके सीज पे एक ताज बांधा जाता है विश्व सुन्दरी फर्स्ट विश्व सुन्दरी सेकंड बस विश्व सुन्दरी थर्ड और कुछ उनको पुरुस्कार भी मिलता है उसमें भी हमने सुना है ऐसा कि कुछ ले दे के भी किताब मिल जाता है, ऐसा भी हमने सुना है, उसमें भी रिष्पच चलती है पर यह आज के विष्व सुन्दरी नहीं, रावण ने विष्व सुन्दरी नहीं, भुवन सुन्दरी, जिस लोक में जो इस्त्री अच्चन्त सुन्दर दिखाई पड़ी, उसी को पकड़ लाया ऐसी सैक्ड़ों सुन्दरियों को इकठा किया था उसने लंका में और इस प्रकरण को ठीक से समझना हो, तो हम समझाना भी नहीं चाहते और आपको संतोस नहो हमारे संक्षिप्ट प्रभुचन से तो आप वालमी की रामयन में सुन्दरकान में हनमान जी ने जो सीता जी का अन्वेशन करते हुए रावन के अंतपुर में स्त्रियों को देखा है उसको आप पढ़ लेना शैक्ड़ों स्त्रियों के बीच में सोता था रावन अपूर्व सुन्दरियों नाग लोग की यक्ष लोग की किंडरों के लोग की यह कहां कहां की सुन्दरियों लेके आया था और वो सुन्दरियों ऐसी अवस्था में पढ़ी है कि उनको देखके विकार उत्पन होना स्वाभाविक है नगन को देखके विकार किसके मन में पैदा नहीं होगा और उन नगन श्त्रियों के बीच में अर्ध नगन नगन, विशए भोग परायन श्त्रियों को देख करके भी हनुमान जी के चित में विकार उत्पन नहीं हुआ है एक बड़ी बारीक बात आपको बता रहे है यद जब ये बताने बाली बात नहीं है फिर भी बता देते है हनुमान जी काम जेतागरने क्यों है क्योंकि पूर्ण उर्धुरेता ब्रमचारी है उर्धुरेता कर्थ होता है जिसका रेत जिसका सुक्र उर्ध्वगामी हो जाए उसको उर्धुरेता कहते हैं अब जो बारीक बात हम कहना चाहते हैं तो वो सुन लीजिए मनुष्य के भीतर किसी दृष्य को देखकर किसी बात को सुनकर जब विकार जागरित होता है अभी क्रिया रूप में प्रणित नहीं हुगा पर उसके मन में विकार पैदा हो गया तो विकार पैदा होते ही मन में जो हलचल पैदा होती है उस हल चल के साथ ही शुक्र अपने स्थान से स्खलित होकर, वीर्यब प्रवाह जो नलिकाएं उन से वो नीचे के और जाने लग जाता है, स्वाभाव कुरुप से जाने लग जाता है नीचे के और, और क्रिया निस्पति के बाद तो उसका क्षरन ही हो जाता है इसलिए संयम नश्ट होवे या नश्वे ब्रह्मचर्य नश्वे या नश्वे मन में विकार आया है और तनिक मानसिक उतेजना भी हुई है तो उतने मात्र से शुक्र अपने इस्थान से कशरित होने लग जाता है, नीची को पने इस्थान से चलाएमान हुआ जो शुक्र है वो फिर देह में रहता नहीं है, उसको तो बाहर निकलना ही है इसलिए पूर्ण प्रम्मचारी वही हो सकता है जिसके चित्य में कभी विकार ही पैदा नहों और ऐसे पूर्ण निर्विकार यदि कोई हैं तो वेश्री हनवान जी महराज हैं ऐसी स्त्रियों को देखकर भी उनके मिन में विकार उपन नहीं हुआ बोलो ब्रंदावन बिहारी लाल की जय काम जेता ग्रणी इसलिए हनवान जी के स्मरण से काम वाधा नस्ट होती है ऐसा हमारे शास्त्रों में लिखा है बढ़ा सुन्दर श्लोग सनक कुमारो देवर्शिही शुक भीष्म अप्लबंगमा पंचैतान स्मरतो नित्यम काम बाधा निवर्तते इन पांच का स्मरण करने से काम बाधा नस्ट हो जाती है सनत कुमार मने सनकादिक भगवान सनक सननन सनातन सनत कुमार देवर्शिही देवर्शिनार जी शुकदेव जी महराज पितामा भीष्म भी उर्धुर्यता ब्रमिचारी भीष्म जी महराज और स्री हनुवान जी महराज इन पांच का स्मरण करने से और काम बाधा नस्ट हो जाती है क्योंकि इनका पांच का भाव पुर्वक स्मरण करेगा तो इनका संयम सदाचार हमारी ध्यान में आएगा और उससे निर्विकार होता है संतों की बाणी स्मरण में आ जाये तो विकार नस्ट हो जाता है संतों का उपदेश ध्यान में आ जाये तो विकार नस्ट हो जाता है बोलो भक्त वत्सल भगवान की जै तो काम जेता ग्रणी हनमान जी काम विजय करने वालों में अग्रगणी है और राम हित राम भक्तान वरती हनमान जी का निजी हित कुछ है ही नहीं राम जी का हित ही हनमान जी का हित है इसका आशय क्या है? इसका आशय यह है कि जिस सेवक ने जिस पुत्र ने जिस सिष्य ने अपना निजी हित कुछ मान रखा है वो सच्चा सेवक नहीं हो सकता वो सच्चा सिष्य नहीं हो सकता वो सच्चा पुत्र नहीं हो सकता सच्चा सेवक सच्चा सिस्य सच्चा पुत्र वही है जिसने अपने पिता, स्वामी पूज्य गुरुदेव उनके हित को ही अपना हित्मान रखाओ राम जी ने का भरजी तुम जो कहो सो हम मानेंगे कहो भर्जुलेरी राम राम आप क्या बोलते हैं आपको संकोच में डाल कर हम अपनी इक्षा की पूर्ति कराएंगे हमारा हित कहां है जेहि बिधि प्रभु प्रसन्न मन होई करुणा सागर कीजिये सोई हनमान जी का अपना हित है ही नहीं राम जी का हित राम जी की राम जी का भला जिसमें हो वही हनमान जी का है हनमान जी जो कुछ करते हूं राम जी की प्रसन्न अता के लिए राम जी की भलाई के लिए करते हैं राम भक्ता अनुवर्ति श्री राम जी के जो भक्त हैं उनके आप अनुवर्ति हैं अनुबर्ति माने जानते हो पीछे पीछे चलने वाले को अनुबर्तन करने वाला हमारे हां ब्याकरण में भी एक अनुबर्तन होता है यह इस पद का अनुबर्तन यहां से कर लिया गया ऐसा बोल देंगे नहीं अनुबर्तन हो गया उपर से नीचे आना तो मानो इस अर्थ में यह भी ले सकते हैं कि स्री हन्मान जी तो राम जी की इस सिवा में रहते हैं लेकिन यदि कोई राम जी का भजन करता है तो उसके पीछे-पीछे हन्मान जी चलने लग जाते हैं जैसे सूत्र में अमुक मुकपद, अमुक सूत्र में अनुवर्ति तो हो जाते हैं, ऐसे हनुमान जी अनुवर्ति तो हो जाते हैं, पीछे-पीछे चलते हैं, भक्तों के पीछे-पीछे हनुमान जी चलते हैं, जिरंतर जलते हैं, राम जी के भक्तों के अनुवर्ति हैं, अर कौशला कुशल कल्यान भासी हम इसको पूरा करना चाहते हैं तो थोड़ा जल्दी करते हैं हे हनुआन जी आपकी जय हो संग्राम जय आप जिस संग्राम में हो और उसमें पराजय हो जाए ये तो संभवी नहीं है आप जहां युद्ध में खड़े होते हैं जहां तो विजय होती ही है क्यों विजय होती है? जहां हनमान जी वहां विजय क्यों? जहां हनमान जी वहां विजय क्यों? यत्र योगे स्वराह क्रिष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरह तत्र स्रीर विजयो भूतिर धुरुवानी तिर्मतिर्मम अब इसको ये भी कर सकते हैं यत्र योगेश्वरो रामहा यत्र हनुमान गदाधरा तत्रस्रीर विजयो भूतिर्दुर्वानी तिर्मतिर्मम जहां रामजी हैं जहां हनुमान जी है वहां तो विजय होनी ही है क्योंकि रामो विग्रहवान धर्महा और जहां धर्म रूप स्री राम हैं वहीं हनुमान जी है जहां हनुमान जी हैं वहीं धर्म है जहां धर्म है वहीं राम जी है जहां राम जी है वहीं बिजय है जहां हनुमान जी है वहीं बिजय है पुरोस्त्री बिजय हनुमान जी महराज की हनुमान जी का एक नाम बिजय हनुमान है राम संदे शहर राम जी का संदेश्त्री जानकी जी को सुनाने वाले हैं कुशला कुसल कल्यान भासी अयुद्ध्या के लोग विरह की आग में जल रहे थे राम जी आये तो राम जी ने सबसे पहले हन्मान जी को इतो भेजा के भर जी को जाकर हमारे आगमन की सूचना दो तो अयुद्ध्या वासियों को कुसल सुनाने वाले हन्मान जी है को तुम तात कहां ते आये मोही परम प्रिय बचन सुनाए हन्मान जी सब को आनन्द देते हैं राम बिरहार कसंतप्त भरता दिनर नारी सीतल करन कलप शाकी राम रूपी बिरह के वही जेठ की रितु है वही प्रचन धूप से संतप्त भरता दि अयुद्या के जो ननारी हैं उनको सुन्दर स्री राम जी के चरित्र की चरित्र रूपी जल की बरसा करके सब को ठंडा कर दिया आपने राम जी की कथा सुना करके और आप कैसे हैं कलप शाकी कलप शाकी आप कलप शाकी मने साखा अस्यास्तिति साकी आप कलप ब्रक्ष है हनमान जी के पास जाओगे जो चाहोगे इसो मिल जाएगा कलप साकी है एक दूसरा अर्थ भी है कलप साकी का इस पूरे कलप के साक्षी हनमान जी है साक्षी साक्षी मने साक्षी हनमान जी है क्योंकि ही हनमान जी अस्ट चिरजीवियों में है अस्वत्थामा बलरिव्यासो हनुमास्च विभीषणः क्रपपरसुरामस्च सप्तैते चिरजीविनः सप्तैतान संस्मरे नित्यम मारकंडे यमतास्टमम जीवेद बर्षशतम सोपी सरवव्याधि विवर्जिता उनमें हनमान जी की गणना है कलप शाकी और कैसे है हनमान जी जयति सिंगासना सीन सीता रमन निरखी निरवर हरसे नृत्यकारी है हनमान जी महराज आपकी सदाही जयजे कार हो जब सरकार अयोध्या पधारे ओटन हुआ उनका महाविशेक हुआ और देप्यरत्न सिंगासन बसिशी जी ने बुलाया सिंगासन बिराजमान किया गया और सिंगासन पर जब स्री रगुना जी बिराजमान हो गए बामांग में स्री किशोरी जी बिराजमान हो गई और जैसे ही प्रथम तिलक वसिष्थ मूनि कीनहां पुनिसब विप्रन आयुष दीना जैसी राम जी का तिलक हुआ हनमान जी उस ज्ञांकी के दर्सन के आनंद को सम्हाल नहीं पाए निरकी निर्भर हरसन रत्यकारी जब कोई व्यक्ति बहु ज़्यादा आनंद में होता तो ठिरक उठता है ना चुठता है हनमान जी सिता राम जी को सिंगा सना सीन देख करके हनमान जी महराज नृत्य करने लग गए महराज जी भक्त तो नृत्य करते ही बिलज्य उदगायत नृत्य तेचा मदभक्त युक्तहा भुवनम पुनाती मेरी भक्ती से युक्त जो होते हैं वो तो ठुरुवन को पवित्र कर देते हैं भराज नाचने की भी बड़ी महिमा है बलो भक्त बत्सल भगवान की जै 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 श्री रादे श्री राम जे राम जे जे राम श्री राम जे राम जे जे राम Śrī Rām Jai Rām Jai Jai Rām Śrī Rām Jai Rām Jai Jai Rām नर्तनंकुर्ते यस्तू केशवाग्रे नरोत्तमहा नफलंहीयते तस्य आजन्ममर्णांतिकं। महराजी पद्मपुरान के उत्तरखंड के अध्याए 36 में 16 में अध्याए 37 में 16 में श्लोक में ये बात लिखी है कि भगवान के सामने जो उत्तम मनुष्य नर्त्य करता है उसका मरते मर जाए उसके पूर्णे का कभी नाश नहीं होता है। भगवान के सामने नर्त्य करने की बड़ी भारी महिMA है। अब हमकोश लोक इससे में मिला नहीं। महराजी लिखा है भक्त जब बैठकर कीर्थन करता है तो भगवान खड़े ओकर कीर्दन सुनते हैं। भगवान नाचने लग जाते हैं और भगवान नृत्य करने लग जाता है तो भगवान नृत्य करते हुए उसकी परिक्रमा करकर के भगवान नाचते हैं उसकी धूल भगवान अपने उपर पढ़ जाए ऐसा सोच करके भगवान अपने को धन्य मानते हैं इतना प्रेम करते है भगवान नृत्य करने वाले नृत्य करना बहुत उंची भक्ती है भगवान की तो हनवान जी अब लोग महाराथ थोड़े से कुछ पढ़े लिख जाए थोड़ा कोई बड़ा पद हो जाए और यह बोले नाच नहीं, नाच हैंगे नहीं हनवान जी से बड़ा कोई विद्वान है हनवान जी से बड़ा कोई विश्वबंद है इतने इतने बिशिशन हनवान जी कि आप सुन रहे हैं और वो हनवान जी नाचने लग जाते हैं आनंद में विभोर हो करके पैर में घुंगरू बांद करके के हाथ में करताल लेकर नाचने लग जाते हैं राम संब्राज सोभा सहित सरवदा तुलसी मानस राम पुर विहारी और राम जी के अयुद्या में सिंगासन प्रवियाजित स्री रगुनाजी को का दर्शन करके आप आनन्दित होते हैं गोष्वामी जी कहते हैं महराज ऐसे ही हनवान जी महराज आप हमारे हरदय रूपी अयुद्या में अपने सरकार के सहित विराजें और ऐसे ही आप नाचते रहें हमारे हरदय में भुलो स्री हन्मान जी महराज की यहीं आज अपने वक्त अभी को हम पूर्ण करते हैं और आगे भगवत कृपा से कल हम चर्चा करेंगे स्री राम जै राम जै जै राम स्री राम जै राम स्री हन्मान जी महराज की